हाय हेलो और आप सभी का बहुत स्वागत है आज के सेशन में। पेस में हम चैप्टर नंबर 4 जो कि है बिजनेस सर्विस आपके लिए लेकर आए हैं। यहाँ पे business services की बात करें तो बहुत ही बढ़िया इंटरेस्टिंग चैप्टर है जहाँ पे आप ये समझोगे कि एग्जैक्टली गुड्स और सर्विसेज में डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, पहली चीज़ तो ये है, क्योंकि जनरली जब भी हम कहते हैं we say we deal in goods and services, लेकिन गुड्स क्या सर्विसेज क्या फ़र्क क्या है, पहली चीज़ तो ये। और सर्विसेज की अगर बात करें तो सर्विसेज तो बेटा सब लोग यूज़ करते हैं। अभी आप भी ये जो वीडियो देख रहे हो एक तरीके से ये सर्विसेज है, लेकिन अगर सर्विसेज की बात करें तो सर्विसेज कौन यूज़ कर रहा है उसके ऊपर टाइप्स ऑफ सर्विसेज होते हैं। तो यहाँ पे इस चैप्टर में इन डिफरेंट चीज़ों के बारे में आप पढ़ोगे। सबसे पहले तो गुड्स और सर्विस के बारे में पढ़ोगे कि एग्जैक्टली गुड्स और सर्विसेज में डिफरेंस क्या होता है, सर्विसेज क्या होती है और business services ये टर्म क्या होता है। उसके बाद different types of business services जो है, जैसे बैंकिंग है तो बैंकिंग में क्या टाइप्स ऑफ अकाउंट्स होते हैं, बैंक्स क्या डिफरेंट सर्विसेज देती है, आजकल जो डिजिटल बैंकिंग आया है जिसको ई बैंकिंग, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग भी कहते हैं, वो एग्जैक्टली क्या होता है। उसके अलावा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सर्विस जो business यूज करता है ये आता है आपका इंश्योरेंस। देखिए हर एक रिस्क को आप नहीं हटा सकते, मतलब उससे नहीं बच सकते, राइट। आप नहीं कह सकते हो कि कभी कोई इंसान की डेथ ना हो, कभी कोई इंसान बीमार ही ना पड़े, मतलब काश ऐसे होता, बट ऐसे नहीं हो पाता। तो ज़िंदगी में हम बहुत सारे रिस्क फेस करते हैं, तो ये रिस्क को हम रोक नहीं सकते, बट क्या कर सकते हैं, तो कुछ ना कुछ करके रिस्क से अपने आप को एक तरीके से कवच ला सकते हैं, कवर कर सकते हैं। ठीक है, तो रिस्क को कवर कौन करता है, तो इसके लिए होता है इंश्योरेंस। तो इंश्योरेंस क्या होता है, क्या उसके प्रिंसिपल्स है, क्या डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस है, इसको भी आप यहाँ पे पढ़ोगे। उसके अलावा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सर्विस जो यहाँ पे business यूज करता है that is communication. अब देखिए कोई भी अगर लेन देन है, बाइंग एंड सेलिंग है, business है, ट्रेड है, कोई भी ऐसी एक्टिविटी है, बिना कम्युनिकेशन के कैसे करोगे? और कम्युनिकेशन की अगर बात करें तो कम्युनिकेशन के बहुत सारे माध्यम हैं। अब आप फोन करो तो भी कम्युनिकेशन, आप ईमेल करो तो भी कम्युनिकेशन, एक तरीके से जो आपके टीवी चैनल्स आते हैं, जो आपके घर पे खत आते हैं, पोस्टल सर्विसेज जिसको कहते हैं, ये भी एक तरीके से कम्युनिकेशन है। तो कम्युनिकेशन के बहुत सारे डिफरेंट तरीके होते हैं डिपेंडिंग ऑन the usage, कौन यूज कर रहा है, कौन कंज्यूमर्स है। तो इन कम्युनिकेशन सर्विसेज को भी आप यहाँ पे पढ़ोगे। ऑल इन ऑल इस चैप्टर में आप ये देखोगे कि अगर हम एक business कर रहे हैं, चाहे कोई भी स्केल पे, छोटा स्केल, बड़ा स्केल या वेरी लार्ज स्केल पे business कर रहे हैं, तो एज ए business कौन सी सर्विसेज को यूज करके हम कोशिश करते हैं कि हमारे business को हम स्मूथली करें। तो यहाँ पे बिना कोई देरी के हम बिल्कुल शुरुआत करते हैं विद the first topic, जहां पे आप समझोगे what exactly is services. तो देखिए आम आदमी के लिए, मतलब लेमैन पर्सन, ठीक है, जिसको आम आदमी कहते हैं, कॉमन मैन्स लैंग्वेज, ठीक है, तो आम आदमी के लिए, एकदम कॉमन मैन के लिए एकदम सिंपल भाषा में सर्विसेज की बात करें तो सर्विसेज ऐसी चीजें होती है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ सर्विसेज जो भूलना नहीं है कि services are always intangible.
इंटैंजिबल का मतलब क्या? अब आप बोलोगे मैम सर्विसेज इंटैंजिबल है, चलो ठीक है, बट इंटैंजिबल बोले तो क्या? ठीक है, तो यहाँ पे अगर इंटैंजिबल की बात करूँ तो इंटैंजिबल का मतलब होता है anything which you can not see और टच। ठीक है, कोई भी ऐसी चीज जो दिखती नहीं है ना जिसको टच कर सकते, एकदम ऐसे मिस्टर इंडिया के माफिक ऐसे क्लॉक दबाया जूप गायब। ठीक है, बेसिकली सर्विसेज दिखती नहीं है ना, आप सर्विसेज को टच कर सकते हो। एक सिंपल सा एग्जांपल देती हूँ। अभी मैं यहाँ पे इस बोर्ड पे लिख रही हूँ तो मेरे हाथ में ये पेन है, ये पेन को आप देख सकते हो, दिख रही है पेन, दिख रही है, ठीक है, आप इसको टच कर सकते हो, राइट। बट वही अगर आप एक डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर को आप फीस देते हो। क्यों फीस देते हो भाई? ऐसे ही हलवा बहुत पैसा है, नहीं ना, क्योंकि डॉक्टर आपको सर्विसेज दे रहा है, डॉक्टर आपको ट्रीट कर रहा है, डॉक्टर आपको ठीक कर रहा है, दवाई दे रहा है, तो डॉक्टर को हम फीस देते हैं। तो डॉक्टर हमें कुछ बेच तो नहीं रहा ना, पेन बेच रहा है ना मोबाइल बेच रहा है ना लैपटॉप, तो कोई चीज तो नहीं बेच रहा, कोई गुड्स तो है नहीं, तो किस बात का पैसा देते हो? सर्विसेज का। तो क्या डॉक्टर की सर्विस आप देख सकते हो? नहीं। बट क्या ये सर्विस से आपको सेटिस्फैक्शन मिलता है? हाँ, हम डॉक्टर के पास जाते हैं क्योंकि हमें ठीक होना होता है, दवाई खाकर हम ठीक होते हैं तो हम सेटिस्फाइड होते हैं, सेटिस्फाइड होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सर्विसेज की बात करें तो सर्विसेज इंटैंजिबल है, आप उनको देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, फिर भी आप उनका पैसा देते हो। क्यों पैसा देते हो? क्योंकि यहाँ पे ये आपकी नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करता है, कोई ना कोई वैल्यू जनरेट करता है, कोई ना कोई आपको बेनिफिट देता है। तो सर्विसेज are intangible but उनकी वैल्यू होती है और आप इसको पे भी करते हो, राइट। सर्विसेज को फर्दर अगर देखें तो यहाँ पे याद रखना कि सर्विसेज का कोई ऐसे फिजिकल ओनरशिप नहीं होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने प्रॉपर्टी खरीदी तो वो प्रॉपर्टी आपकी हो गई, आपकी ओनरशिप आप दिखा सकते हो, आपका नाम आप उसके ऊपर लगा सकते हो, आपके घर के बाहर आपका नेम प्लेट लगा सकते हो। वैसे ही मान के चलिए आपने लैपटॉप खरीदा तो लैपटॉप का बिल लेबल के ऊपर आपका नाम है तो लैपटॉप आपका हुआ, आपकी ओनरशिप हुई। बट एक डॉक्टर के पास, डॉक्टर से ट्रीटमेंट लिया, डॉक्टर को फीस दिया, तो क्या वो डॉक्टर आपका हो गया? नहीं। ठीक है, देखिए सर्विसेज में कोई भी ऐसी चीज नहीं होती कि उसका पैसा दिया, उठाए, घर ले आए, आपकी चीज हो गई। अब डॉक्टर सर्विसेज में आते हैं, टीचर सर्विसेज में आते हैं, इंश्योरेंस सर्विसेज में आती है, लेकिन ना वो इंश्योरेंस कंपनी आपकी होती है, ना वो टीचर आपका हो जाता है, ना वो डॉक्टर आपका हो जाता है। तो कोई भी ओनरशिप ऑफ एसेट नहीं है कि चीजों को उठाए ऐसे भर भर के घर लेकर आए, नो, कोई भी फिजिकल ओनरशिप नहीं होती क्योंकि ये टैंजिबल ही नहीं है ना। इसको तुम भर के उठा के बक्से में बांध के नहीं लेके आ सकते हो ना। सर्विसेज इंटैंजिबल है और इसीलिए इसकी कोई ओनरशिप नहीं हो सकती। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं। एग्जाम्पल में दिया गया है डॉक्टर का ही कि भाई तुम डॉक्टर से जाके ट्रीटमेंट ले सकते हो बट उसको खरीद नहीं सकते, राइट। आगे जाते हैं, सर्विसेज की बात करें तो ये as a meaning of service आप यहाँ पे यूज कर सकते हो।
कि अगर यहाँ पे ये चैप्टर में से मान के चलिए आपको कोई ब्रीफ आया तो आपको इन शॉर्ट सर्विसेज के बारे में लिखना है, तो आप इस तरीके से लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो? तो यहाँ पे मेंशन किया जा सकता है कि सर्विसेज सारी वो इकोनॉमिक, याद रखना इसमें नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज बेटा नहीं आएगी, क्योंकि business services है तो business की बात करें तो भाई अगर मॉनेटरी लेन देन है नहीं, पैसा इन्वॉल्व है नहीं, तो काहे का business दोस्त, फिर तो समाज सेवा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे सर्विसेज में सारी वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज बोले तो क्या, हर वो एक्टिविटी जो पैसे के लिए, मॉनेटरी बेनिफिट के लिए की जाती है, ठीक है। तो हर वो इकोनॉमिक एक्टिविटी आती है जो सबसे पहली चीज इंटैंजिबल है। सर्विसेज का मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर जो उसको गुड से अलग करता है, डिस्टिंग्विश करता है, वो इंटैंजिबिलिटी है। तो कभी भी ये मेंशन करना भूलना नहीं, ठीक है। तो सर्विसेज में हर वो इकोनॉमिक एक्टिविटी आती है जो इंटैंजिबल है, जिसको आप देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे जो सर्विस प्रोवाइडर है, सर्विस प्रोवाइडर कौन? सर्विस देने वाला। तो आप अगर डॉक्टर के पास जाते हो ट्रीटमेंट लेने, तो सर्विस प्रोवाइडर कौन? डॉक्टर। सर्विस लेने वाला कंज्यूमर कौन? तो पेशेंट। तो दोनों के बीच में इंटरैक्शन जरूरी है। अब मान के चलिए डॉक्टर क्लिनिक में आ गया, ऐसे ही बैठा है, पेशेंट ही नहीं है, तो क्या सर्विस का लेन देन हो रहा है? क्या उसको फीस मिलेगी? ना। अगर कंज्यूमर है, कंज्यूमर मतलब पेशेंट, चलो डॉक्टर के केस में तो पेशेंट आया क्लिनिक में बैठा है, डॉक्टर आया नहीं, तो क्या सर्विसेज का लेन देन होगा? नहीं। देखिए सर्विस के लेन देन में दोनों देने वाला लेने वाला साथ में होना मैंडेटरी है। अगर देने वाला मतलब सर्विस प्रोवाइडर और लेने वाला मतलब कंज्यूमर एक साथ एक जगह पे नहीं है, इंटरैक्शन नहीं है, तो सर्विसेज नहीं ले सकते या सर्विसेज का ट्रेड नहीं हो सकता। इसको हमेशा याद रखिएगा। तो तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं सर्विसेज के बारे में जो आपको मेनली यहाँ पे याद रखनी है। तीन इंपॉर्टेंट चीजें, ठीक है। सबसे पहली चीज, सर्विसेज हमेशा कैसी होती है? इनटैंजिबल होती है, मतलब which you can not see, which you can not touch. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, जब भी हम business services की बात करें तो वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी होना जरूरी है। कोई भी ऐसी सर्विस जो यहाँ पे मॉनेटरी बेनिफिट के लिए नहीं की जाती, जैसे समाज सेवा आप करते हो, कुछ डॉक्टर्स है जो फ्री में पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं, that is not business service, क्योंकि यहाँ पे पैसे का मोटिव नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। थर्ड और सबसे ज़रूरी चीज़, सर्विसेज जो होती है वो हाईली पेरिशेबल है, ठीक है। हाईली पेरिशेबल मतलब क्या कि भाई सर्विसेज को आप स्टोर नहीं कर सकते, उसको परचेज करके घर पे भर के नहीं रख सकते, और इसीलिए सर्विस के लेन देन के वक्त दोनों प्रोवाइडर एंड कंज्यूमर का एक साथ एक जगह होना बहुत ज़रूरी है। तो ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सर्विसेज के बारे में। जब भी आप इसका मीनिंग लिखो तो इन तीन चीज़ों को इंक्लूड कर कर ही लिखिएगा, चाहे अपने सेंटेंसेस में फॉर्म करके लिखो, अपने तरीके से लिखो, बट इन तीन चीज़ों को मिस ना करिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे अगर सर्विसेज की बात करें तो उसको थोड़ा सा और डिटेल में जानते हैं और इसीलिए हम देखते हैं फीचर्स या तो कैरेक्टरिस्टिक्स या नेचर ऑफ सर्विसेज। देखिए फीचर्स बोलूँ तो भी वही, कैरेक्टरिस्टिक्स तो भी वही, नेचर तो भी वही। तो क्वेश्चन तीन तरीके से आ सकता है कि भाई साहब इसका आंसर सेम नहीं होगा, ठीक है, इसको याद रखिएगा, है ना। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स देखूँ तो मैंने आपको बार बार लगातार बताया कि सर्विसेज की बात आए तो ये चीज़ तो एकदम चिपकू माफिक है, ठीक है, ये चीज हटती नहीं सर्विसेज की कि services are always intangible. Intangible बोले तो क्या, which you can not see, which you can not touch, services are always intangible. तो यहाँ पे अगर मैं सर्विसेज की बात करूँ, सर्विसेज हमेशा इंटेंजिबल होगी, that you can not see, that you can not touch, और इसीलिए सर्विस प्रोवाइडर का यहाँ पे होना जरूरी है जब भी कंज्यूमर हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, देखिए सबसे पहली चीज, सर्विस कोई गुड्स है नहीं, आप उसको देख के परख के ले नहीं सकते। जैसे फॉर एग्जांपल आप फ़ोन लेने गए या कोई टी शर्ट लेने गए तो आप देखोगे, फिटिंग देखोगे, कपड़ा देखोगे, कलर देखोगे, बट सर्विसेज तो दिखती नहीं ना, उसको टच कर सकते हो ना फील कर सकते हो ना उसको देख सकते हो। तो सर्विसेज में हमेशा जो सर्विस देने वाला होता है, जो प्रोवाइडर होता है, उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अब कंज्यूमर है, कंज्यूमर की नीड्स एंड वांट्स अलग। एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ, मान के चलिए आप सैलून चले गए बाल कटवाने, हेयर कट, ठीक है, तो कोई बोलेगा मेरे को ना एकदम सिंपल सा हेयर कट चाहिए, है ना, ऐसा ताम झाम वाला कुछ नहीं चाहिए। तो कोई बोलेगा मेरे को एकदम ऐसा ना ऋतिक रोशन माफिक दिखने का है। तो कोई बोलेगा मेरे को ऐसे एकदम प्रॉपर स्पाइक्स इधर से ऐसा हाई कट ऐसा सब चाहिए। तो कोई बोलेगा मेरे को ना ऐसा लेयर्स चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हर एक कंज्यूमर की जो नीड, जो वांट, जो ज़रूरत होती है वो अलग है दोस्त। तो यहाँ पे सर्विस प्रोवाइडर के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो जो भी कंज्यूमर के लिए डिज़ायर्ड सर्विस है, जो उनको चाहिए, जो उनको पसंद है, उस तरीके से यहाँ पे कंज्यूमर को सर्विस दे, सो that उनका जो एक्सपीरियंस है आपके पास वो अच्छा हो। अब सबको एक तरीके की सर्विस दोगे तो सब थोड़ी खुश होंगे, जो उनको चाहिए वो दोगे तब तो खुश होंगे, तब तो सेटिस्फाइड होंगे, और सेटिस्फाइड होंगे तो वापस आएंगे, नहीं होंगे तो नहीं आएंगे। तो इसीलिए सर्विसेज फेवरेबल होना, कंज्यूमर्स के नीड के मुताबिक उनको सर्विसेज देना बेटा बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए यहाँ पे आगे जाते हैं पॉइंट नंबर 2 पे, जो कि कहता है इनकंसिस्टेंसी। इनकंसिस्टेंसी मतलब क्या कि अब अभी देखिए फॉर एग्जांपल let us से कि कोई भी एक फ़ोन का मॉडल है, ठीक है, अब हम लेते हैं मान के चलिए आईफोन 14, ठीक है, ऐसे अमीरों वाली बात करेंगे ना, आईफोन 14 लेते हैं हम यहाँ पे। तो आईफोन 14 अगर आप कोई भी दुकान से सेम फ़ोन अगर आप खरीदते हो, बाजू बाजू में रखोगे तो जुड़वा, एग्जैक्ट सेम होमोजेनिटी, ठीक है, दिखने में same, camera same, size same, screen same, सब कुछ सेम होगा। अभी कलर अलग होगा, अगर अलग लिया तो अभी वो मत बोलना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आईफोन बात करें, अगर सेम मॉडल का फोन आप कहीं से भी लोगे तो there will be consistency, homogeneity, same phone रहेगा और इसीलिए हो सकता है कि कंज्यूमर एक्सपीरियंस सेम रहे। बट सर्विसेज में ऐसा कैसा पॉसिबल है? अब हो सकता है कि एक व्यक्ति गया डॉक्टर के पास, उसने दवाई ली, फट से ठीक हो गया, वो खुश है। दूसरा व्यक्ति गया, वो बोलता है कि डॉक्टर ने ना इंजेक्शन बड़े जोर से मारा, 3 दिन तक दुख रहा था, हाय राम, अब क्या करोगे, ठीक है। तो देखिए सर्विसेज में इनटैंजिबिलिटी होने के कारण इनकंसिस्टेंसी भी आ जाती है। हर बार जब आप सर्विस देते हो तो वो एक्सक्लूसिव होता है, आपके लिए मॉडिफाई किया हुआ होता है। अभी डॉक्टर हर एक व्यक्ति को सेम दवाई तो नहीं दे सकता, तो आपकी बीमारी के मुताबिक, एज के मुताबिक बहुत सारे फैक्टर्स को लेकर डिफरेंट ट्रीटमेंट्स दी जाती है, अलग अलग दी जाती है। और इसीलिए because वो एक्सक्लूसिव है, हर बार अलग दिया जाता है। यहाँ पे अलग अलग कस्टमर्स की जो सेटिस्फैक्शन होगा, जो रिक्वायरमेंट्स होगा, वो अलग ही रहेगा। तो आप नहीं बोल सकते कि हर बार सेम सर्विस सेम तरीके से सेम टाइमिंग में दी, नहीं दे सकते, क्योंकि कस्टमर को वो चाहिए ही नहीं। हर कस्टमर की ज़रूरत अलग है, तो हर बार जब आप सर्विस देते हो तो सर्विस भी उस मुताबिक अलग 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 होगी, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं टू the next point. अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्या कहता है, इनसेपरेबिलिटी। इनसेपरेबिलिटी मतलब क्या कि अलग नहीं कर सकते, बट किसको? तो यहाँ पे अगर इनसेपरेबिलिटी की बात करूं तो इन this case जो सर्विस देने वाला है, ठीक है, हम इसको क्या कहेंगे, सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है, सर्विस देने वाला मतलब सर्विस प्रोवाइडर एंड सर्विस, इनको अलग नहीं कर सकते। एक एग्जांपल देती हूँ, मान के चलिए एक डॉक्टर है, ठीक है, बहुत अच्छा डॉक्टर है, बहुत एक्सपर्टाइज है, बहुत अच्छे से सर्जन है, तो मान के चलो ऑपरेशंस वगैरह करता है। अब एक पर्टिकुलर मंथ है जब 10 दिन वो डॉक्टर बाहर घूमने जाने वाला है विदेश। अभी बड़ा डॉक्टर है तो खूब पैसा है तो खूब घूमने जाता है, तो चलो विदेश जाने वाला है ये डॉक्टर, वही, ठीक है। तो ऐसे केस में हम डॉक्टर को बोल सकते हैं क्या कि डॉक्टर डॉक्टर एक काम करो ना, अब विदेश में तो आपको आपका इंटेलेक्ट और सर्जन एक्सपीरियंस का क्या जरूरत, घूमने जा रहे हो ना, आराम करोगे, मौज मस्ती करोगे, एक काम करो ना, आपका एक्सपीरियंस और ये जो है थोड़ा इधर छोड़ के जाओ, पीछे से कोई पेशेंट आए तो यूज करके उसको ट्रीट कर लेंगे। क्या ये पॉसिबल है? आप आपका फोन, लैपटॉप, आपका घर, आपकी चीजें पीछे छोड़ के जा सकते हो, बट क्या आप आपकी इंटेलेक्ट, आपका एक्सपर्टाइज, आपका दिमाग पीछे छोड़ के जा सकते हो?
तो मैं सर्विस को सर्विस प्रोवाइडर को निकाल के अलग कर सकती हूँ क्या? नहीं। डॉक्टर से उसका एक्सपीरियंस अलग नहीं कर सकते, गायक से उसकी आवाज़ अलग नहीं कर सकते, एक डांस जो व्यक्ति अच्छा करता है उससे उसका डांसिंग टैलेंट तुम अलग नहीं कर सकते। तो सर्विस देने वाले से, सर्विस प्रोवाइडर से क्या उसकी सर्विस अलग कर सकते हो? नहीं कर सकते। और इसीलिए ये फीचर ऑफ इनसेपरेबिलिटी आता है। और इसी के कारण मैंडेटरी है कि जब भी सर्विस को दिया जाता है, फॉर एग्जाम्पल अभी एक डॉक्टर है, अभी वो ट्रीटमेंट कर रहा है, तो तभी ही पेशेंट का होना जरूरी है। अगर नहीं तो उसकी ट्रीटमेंट को स्टोर करके डब्बे में भर के तुम नहीं रख सकते कि जब पेशेंट आएगा तब वो ट्रीटमेंट ले लेगा, not possible. इसीलिए हमने क्या कहा था कि सर्विसेज हाईली पेरिशेबल है, आप उनको भर के बाद में कंज्यूमर आएगा तो दे दोगे, नहीं पॉसिबल है। सर्विस देने वाला, सर्विस लेने वाला एक साथ एक जगह पे मौजूद होना मैंडेटरी है। क्यों? क्योंकि सर्विस को सर्विस देने वाले से, मतलब सर्विस प्रोवाइडर से अलग नहीं कर सकते। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, जो कि है इन्वेंट्री लेस, जिसका मतलब है सर्विसेज के not be stocked, इसको आप स्टॉक नहीं कर सकते। ठीक है, अब देखिए सर्विसेज की बात करें तो services are highly perishable, intangible है, दिखती नहीं, टच नहीं कर सकते, कुछ नहीं, तो एक जादू की तरह है। तो क्या आप जादू को पैक करके ऐसा भर के रख सकते हो? ए भाई मैं कोई मिल गया वाले जादू की बात नहीं कर रही है ना, बोलोगे हाँ उसको तो रख सकते हैं ना, ऐसा घूनी में बांध के रखा था ना, अरे भाई ठीक है। यहाँ पे सर्विसेज हाईली इंटैंजिबल है, उसको याद रखिएगा। तो सर्विसेज की बात करें तो सर्विसेज because perishable है, इंटैंजिबल है, आप उसको स्टोर करके गोडाउन में भर के, डब्बों में भर के आप उसको नहीं रख सकते। आपको अगर सर्विस लेनी है तो जब सर्विस प्रोवाइडर अवेलेबल है जाओ और सर्विस लो। भर के रखा, जब मन किया तब लिया, ऐसा पॉसिबल नहीं है। सर्विस की कोई इन्वेंट्री, कोई stock, opening stock, closing stock ये नहीं होता, उसका कोई गोडाउन नहीं होता, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट चीज पे, जो कि है इन्वॉल्वमेंट। देखिए अभी इन्वॉल्वमेंट की बात करूं तो यहाँ पे अगेन कस्टमर पार्टिसिपेशन का होना जरूरी है, राइट। देखिए एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ, मान के चलिए कि कोई सर्विस देने वाला है, जैसे सैलॉन है, जैसे डॉक्टर है, जैसे टीचर है, जैसे एंटरटेनमेंट के लिए गायक है, तो वहाँ पे अगर कस्टमर नहीं है, कस्टमर वहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, कस्टमर सर्विस ले नहीं रहा, तो कैसे होगा? अगर मैं हूँ मौजूद, मैं कस्टमर हूँ, मैं मौजूद हूँ, मुझे क्या सर्विस चाहिए मैं बताऊंगी, अकॉर्डिंगली सामने वाला मुझे सर्विस देगा ना, तो मेरा इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी है ना। अगर मैं हूँ ही नहीं तो सर्विस मिलेगा कैसे?
कौन लेगा सर्विस? अरे सर्विस देने वाला चाहिए तो सर्विस लेने वाला भी चाहिए ना। कौन लेगा सर्विस, अब बता दो जरा, बताओ। तो यहाँ पे अगर इस सर्विस की बात करें तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सर्विस है, ठीक है। तो कस्टमर के पास अपॉर्चुनिटी होता है कि भाई आप जाओ सर्विस को अपने मुताबिक मॉडिफाई कराओ, आप बताओ कि आपको क्या चाहिए, कैसे चाहिए, कब चाहिए, और उस तरीके से सर्विसेज को बदला के मॉडिफाई करके आप इन सर्विसेज को ले लो। सिंपल सी बात है। और इसीलिए सर्विस में कस्टमर का डिलीवरी प्रोसेस में पार्टिसिपेट करना, सामने वाले को बताना उसको क्या सर्विस, कैसे सर्विस चाहिए, अगेन ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, अभी तक I really hope कि सर्विसेज के बारे में आपको समझ में आ गया होगा कि सर्विसेज एग्जैक्टली क्या है। सर्विसेज इंटैंजिबल है, देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते और इसीलिए इसको स्टोर भी नहीं कर सकते। इसका कोई गोडाउन, ओपनिंग स्टॉक भर के रखना, डब्बे में रखा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। सर्विस के लिए सर्विस देने वाला लेने वाला साथ में होना ज़रूरी है, हाईली पेरिशेबल है और यहाँ पे सर्विस प्रोवाइडर से सर्विसेज को कभी भी अलग नहीं कर सकते। सर्विसेज हमेशा कस्टमर के मुताबिक दी जाती है, इसलिए वो इनकंसिस्टेंट है। ऐसा नहीं कि हर व्यक्ति को सेम चीज़ दो, जैसे हेयर कट है तो हर व्यक्ति को सेम हेयर कट तो करके नहीं दोगे, ठीक है। तो उनको जैसा चाहिए उस मुताबिक आपको उसको मॉडिफाई करना होगा। तो इनकंसिस्टेंसी है और इसीलिए कस्टमर का इन्वॉल्वमेंट भी ज़रूरी है कि कस्टमर यहाँ पे बता सके कि उसको क्या चाहिए, कब चाहिए और कैसे चाहिए। तो यहाँ पे सर्विसेज तो समझ गई, बट अब सवाल ये आता है कि मैम फिर गुड्स और सर्विसेज में क्या डिफरेंस है? तो वही हम आपको यहाँ पे डिस्टिंग्विश के फॉर्म में बताएंगे। तो यहाँ पे अगर गुड्स और सर्विसेज की बात करो तो देखिए सबसे पहली चीज जो उसको अलग करती है वो है उसका नेचर। सर्विस कभी भी एक एक्टिविटी या तो एक प्रोसेस होता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर डॉक्टर है तो ट्रीटमेंट एक एक्टिविटी है, राइट। आप सिनेमा हॉल जाते हो तो वो एक एक्टिविटी है, वो एक एंटरटेनमेंट शो है, राइट। तो कोई भी ऐसी एक्टिविटी होती है या कोई भी ऐसा प्रोसेस होता है। जबकि अगर गुड्स की बात करो तो वो तो एक फिजिकल एसेट है जिसका पैसा देते हो, उसको खरीदते हो, अपने नाम कर लेते हो। तो गुड्स की बात करें, याद रखना वो हमेशा एक फिजिकल ऑब्जेक्ट या एसेट होगा जिसको आप पैसा देके खरीदोगे और अपने नाम पे करोगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल सीडी हो गई, पेन ड्राइव हो गया, मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया एंड सो ऑन, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है कि सर्विसेज हमेशा हेट्रोजीनियस होती है। हेट्रोजीनियस क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप सबको सेम सर्विस नहीं दे रहे हो बेटा। हेट्रोजीनियस और होमोजीनियस का डिफरेंस क्या होता है? हेट्रोजीनियस की बात करूँ तो they are not same in size, shape, colour etcetera. हमेशा अलग सर्विस होगी बेटा, कस्टमर के मुताबिक होगी। आप अगर पेशेंट को ट्रीट कर रहे हो तो हर पेशेंट को सेम ट्रीटमेंट सेम दवाई तो नहीं दोगे, उसकी बीमारी के मुताबिक, एज के मुताबिक, प्रेफरेंस के मुताबिक दोगे। वैसे ही अगर मैं सैलून की बात करूँ तो सबको आप same beauty treatment, hair cut, same services तो नहीं दोगे। तो हेट्रोजीनियस होती है, कस्टमर के मुताबिक ये चेंज होती है, अलग अलग होती है। बट गुड्स की बात करो तो गुड्स हमेशा कैसे होते हैं, होमोजीनियस होते हैं। होमोजीनियस का मतलब क्या होता है? Same in shape, size, colour etcetera. तो यहाँ पे जैसे मैंने फ़ोन का एग्जाम्पल दिया, तो अगर सेम मॉडल का फ़ोन है, अलग अलग जगह से लो, it will be exactly same. इसमें आपके मुताबिक छोटा बड़ा नाटा ये नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है इंटैंजिबिलिटी। अब ये तो मुझे बताने की भी ज़रूरत नहीं है, सर्विसेज इंटैंजिबल होती है, आप उनको देख नहीं सकते, आप उनको टच नहीं कर सकते, जबकि गुड्स टैंजिबल होता है, देखना, परखना, टच करना, फील करना, आराम से उसको कर सकते हो। आगे जाते हैं इनकंसिस्टेंसी पे। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि सर्विसेज इनकंसिस्टेंट होती है। इसका मेन कारण है क्योंकि सर्विसेज कैसी देनी और क्या देनी ये कस्टमर के डिमांड पे डिपेंड करता है। उनको जो चाहिए उस मुताबिक सर्विसेज को बनाकर दिया जाता है। ऐसा नहीं कि एक ही सर्विसेज आप सबको दे रहे हो। बट यहाँ पे अगर गुड्स की बात करें तो गुड्स तो पहले बनता है फिर बिकता है। तो यहाँ पे कस्टमर आएगा, उसको आप पूछोगे नहीं कि तेरे को कैसा लैपटॉप चाहिए, कौन सा कलर चाहिए, क्या स्क्रीन साइज चाहिए और बना के दे रहे हो, नहीं ना। यहाँ पे गुड्स जो है हर एक चीज के लिए मतलब एक स्टैंडर्ड गुड बन जाता है, एक सरीके का, एक तरीके का बन जाता है, फिर उसको मार्केट में बेचा जाता है। तो कस्टमर्स अपने नीड के हिसाब से चेक करके उसको खरीदता है, बट उसको मॉडिफाई करने का ऑप्शन नहीं होता, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है इन्वेंट्री। अब सर्विसेज तो भाई इंटैंजिबल है, तो उसकी इन्वेंट्री, स्टॉक, गोडाउन कैसे तो करोगे, कैसे उसको भरोगे, ना देख सकते हो ना टच कर सकते हो, ठीक है। तो सर्विसेज are highly intangible, आप उसको एक्सपीरियंस कर सकते हो, फील कर सकते हो, बट उसको स्टोर नहीं कर सकते। अभी ट्रेन जर्नी का जैसे एग्जाम्पल है, तो आपने ट्रेन की टिकट निकाली, 4 बजे की मान के चलिए ट्रेन है, राइट। तो आपने बोला कि अरे यार 4 बजे कौन जाएगा, एक काम करते ट्रेन जर्नी को भर के रखते हैं, 7 बजे उसको ले लेंगे। ऐसा नहीं होता। 4 बजे की ट्रेन है तभी सर्विस दी जा रही है, तभी आप गए, ली तो मिलेगी, वरना नहीं, नहीं, उसको स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट चीज यहाँ पे क्या है, can be kept in stock. अभी गुड्स ऑब्वियसली यहाँ पे आप स्टॉक कर सकते हो, जैसे टिकट्स है, खाना है, पीना है, ज्वेलरी है, एक्सेसरीज है, बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है इन्वॉल्वमेंट। अब देखिए सर्विस देते वक्त देते वक्त जब सर्विसेज को दी जा रही है, यहाँ पे कस्टमर का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे डिलीवरी के वक्त मान के चलो कि आपको कोई खाना सर्व कर रहा है, या आप अगर कोई होटल में गए हो तो कोई म्यूजिक और एंटरटेनमेंट शो चल रहा है, तो वहाँ पे आपका प्रेजेंट होना, आपका इन्वॉल्वमेंट होना, आप वहाँ पे जा रहे हो, ले रहे हो, बैठ रहे हो, शोज देख रहे हो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट गुड्स की अगर बात करें तो इस टाइम पे गुड्स में यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट होना नहीं ज़रूरी है। अब देखिए जैसे गाड़ी बन रही है तो मेरा वहाँ पे जाके जब गाड़ी बन रहा है तब होना ज़रूरी है क्या? नहीं, ठीक है। तो इन्वॉल्वमेंट भी दोनों में यहाँ पे वेरी करता है। एंड I really hope कि भाई अब डिस्टिंग्विश के बाद तो ये जो कंफ्यूजन रहता ना कि गुड्स क्या और सर्विसेज क्या, I really hope ये यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। बट ये तो एकदम इंट्रोडक्शन और बेसिक ऑफ the chapter था। आप बोलोगे मैम इतना सारा? हाँ इतना सारा, ठीक है। तो ये तो एक basic introduction of the chapter था। बट अब चालू होता है आपका मेन चैप्टर, जहां पे अभी आप देख रहे हो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्विसेज। दो चैप्टर में हमें सिर्फ business services पढ़ना है, बट इसका मतलब ये नहीं होता है कि सर्विसेज सिर्फ बिजनेसेस के लिए होती है। देखिए सर्विसेज कौन यूज कर रहा है और किस पर्पस से दी जा रही है, ध्यान से सुनना, सर्विसेज कौन यूज कर रहा है और किस पर्पस से दी जा रही है, उसके बेसिस पे different types of business services को बनाया जाता है। अब फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले यहाँ पे बेटा आता है आपका business services. तो कोई भी ऐसी सर्विस, अब यहाँ पे यूज करने वाला बेटा कौन होगा, यूजर कौन होगा, तो याद रखना business होगा, ठीक है। इसका पर्पस क्या है, तो इसका पर्पस है smooth functioning of the business, ठीक है। तो देखिए business services की बात करें तो business services मतलब ऐसी सर्विसेज जो बिजनेसेस के लिए बनाई गई है, जिनको यूज करके business अपने एक्टिविटीज को, अपने काम को आसानी से स्मूथली बिना कोई रुकावट यहाँ पे कर सकता है। तो ऐसी सर्विसेज को क्या कहते हैं, business services कहते हैं। अब business services की बात करें तो याद रखना इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, बट कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स जो हर एक business यूज करता है उसमें आता है सबसे पहले बैंकिंग। अब बैंकिंग की बात करो तो business है तो पैसे का लेन देन, ट्रांसफर्स, ट्रांजैक्शंस होगा, तो कहाँ से होता है, जनरली बैंक से होता है। उसके अलावा business में बहुत सारे रिस्क होते हैं, आग लग गई, चोरी हो गई, गुड्स डैमेज हो गए, तो इसके लिए हम रिस्क को प्रोटेक्ट करने के लिए इंश्योरेंस करवाते हैं। उसके बाद आता है आपका ट्रांसपोर्टेशन। अब देखिए गुड्स बनते हैं एक जगह, बिकते हैं अनेक जगह, तो गुड्स को डिफरेंट मार्केट्स तक, डिफरेंट स्टोर्स, गोडाउन तक पहुंचाना, कैसे पहुंचाते हो, तो वाया ट्रांसपोर्टेशन। चाहे आप रेलगड्डी में पहुंचाओ छुक छुक छुक, या फिर आप ट्रक में पहुंचाओ पिप पिप पिप, ट्रक है, रेलगाड़ी है, देखिए रोडवेज, रेलवेज, वाटरवेज, कोई भी मोड हो बट वो ट्रांसपोर्टेशन में आता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आता है आपका वेयर हाउसिंग, जिसको हम कॉमनली कहते हैं गोडाउन, जहाँ पे मैन्युफैक्चरर जो होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं, गुड्स को बल्क में बना के स्टोर करते हैं। इवन जो यहाँ पे होलसेलर्स होते हैं वो भी बल्क में बाइंग करते हैं। अब आपने बल्क में खरीदा लेकिन एक साथ तो सब बिकेगा नहीं, तो जब तक गुड्स बिकते नहीं उनको सेफली स्टोर करना होता है, इसके लिए हम यूज़ करते हैं वेयर हाउसिंग। Then आता है आपका कम्युनिकेशन सर्विसेज, जो लेटर्स, बिलिंग, कम्युनिकेशन होता है वाया कॉल्स, ईमेल्स एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें कम्युनिकेशन सर्विसेज में आती है। But all in all business service की बात करो तो business service बोले तो क्या, कोई भी ऐसी सर्विस जो Business यूज करता है। क्यों यूज करता है? अपने Business एक्टिविटीज को शांति से, स्मूथली, आराम से कर सके इसके लिए। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पॉइंट आपका यहाँ पे क्या है, तो सोशल सर्विस। अब देखिए सोशल सर्विस की बात करें तो सोशल सर्विस में यहाँ पे यूजर कौन होता है, सबसे पहली चीज तो यूजर यहाँ पे होता है सोसाइटी, ठीक है, और it's people. ठीक है, पर्पस क्या है, तो बेनिफिट और betterment of the people in society. ठीक है, अब देखिए सोशल सर्विस की बात करें तो सबसे पहली चीज़, सोशल सर्विस यहाँ पे कोई मॉनेटरी बेनिफिट, प्रॉफिट कमाने के लिए, पैसे के लिए बिल्कुल नहीं की जाती। सोशल सर्विस की अगर बात करें तो सोशल सर्विस का मेन पर्पस, मेन एम होता है कि यहाँ पे हम सोसाइटी का बेनिफिट देखें। हम वॉलंटरीली सोशल सर्विस देके यहाँ पे सोसाइटी में जो डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज होते हैं, जो सोशल गोल्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल ऐसे लोग जो फ्री में मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं ले पाते, I mean बहुत सारे लोग हैं बेटा जो पढ़ नहीं पाते, जो बीमार होने पे दवाइयाँ नहीं ले पाते, जिनको हाइजीन के बारे में नहीं पता होता है, तो उनको पढ़ाना, बहुत ऐसी संस्थाएं होती है जो फ्री एजुकेशन देती है, फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट्स देती है, बहुत सारे गरीब लोगों को फ्री में खाना देती है, फ्री में रहने की जगह देती है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये कहाँ आती है? सोशल सर्विस में आती है। अब ये कोई एनजीओ, कोई संस्था करे, ये गवर्नमेंट करे, कोई एक Business करे, कोई एक इंडिविजुअल करे, ये सारी चीज़ें सोशल सर्विस में आती है। समाज सेवा बेसिकली फ्री में लोगों को पढ़ाना, फ्री में लोगों को मेडिकल ट्रीटमेंट देना, लोगों को यहाँ पे फ्री में खाना देना, रहने की जगह देना, कभी कपड़े देना, ये सारी चीज़ें बेटा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे सोशल सर्विस में आती है। याद रखिएगा, सोशल सर्विस सोसाइटी के बेनिफिट, उनके लोगों के बेनिफिट, उनके अपलिफ्टमेंट, उनके बेटरमेंट, उनके भलाई के लिए की जाती है। इसमें कोई भी monetary involvement, monetary benefit, profits ये नहीं होते। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है यहाँ पे पर्सनल सर्विसेज। अब देखिए बेटा, पर्सनल सर्विसेज का मतलब क्या? अब सबसे पहले पर्सनल सर्विसेज में आपका यूजर कौन है, तो कोई भी एक इंडिविजुअल। ठीक है, इसका पर्पस क्या है, तो satisfaction of needs and wants. ठीक है, अब देखिए पर्सनल सर्विस मतलब क्या? आप, मैं, हम जैसे इंडिविजुअल्स जो सर्विसेज यूज करते हैं अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, उसको कहते हैं पर्सनल सर्विस। हमें घूमने जाना है तो हमने टूरिज्म सर्विस ली, एक टूरिज्म वाले को कॉल किया, उससे सारी बुकिंग वुकिंग कराई, उसने सारा अरेंजमेंट किया, क्या लिया? सर्विस लिया, उसके लिए पैसा दिया, बट किसके लिए? हमारे लिए, हमारे बेनिफिट, हमारे वांट को सेटिस्फाई करने के लिए। हमारे बाल अच्छे नहीं लग रहे तो हम गए, हमने हेयर कट कराया, ठीक है, तो हमारे लिए, हमारी खुशी के लिए, हमारे वांट के लिए। तो कोई भी ऐसी सर्विस जो यहाँ पे एक ऐसा इंडिविजुअल या एक ऐसा कस्टमर लेता है जो अपने नीड्स, वांट्स एंड डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए ली जाती है, हर वो सर्विस पर्सनल सर्विस में आती है। बोर हो गए, मूवी देखने जाना, घूमने जाना, भूख लगी है तो रेस्टोरेंट्स में खाना खाने जाना, सारी चीज़ें पर्सनल सर्विसेज में आती है। तो बेसिकली तीन बाइफर्केशन ऑफ सर्विसेज होती है। Business लेता है तो business service है, समाज सेवा या बेनिफिट ऑफ the society के लिए है तो सोशल सर्विस है, आपकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए है तो फिर पर्सनल सर्विस है। बहुत ही सिंपल है, बस इसके एग्जाम्पल्स याद रखना और मेंशन ज़रूर करना, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे। अब नेक्स्ट चीज यहाँ पे क्या है तो business services. देखिए चैप्टर तो आपका बिजनेस सर्विस है, सोशल सर्विस, पर्सनल सर्विस होती है, बट क्या हमें उसके बारे में पढ़ना है? ना ना ना, ठीक है, business services के बारे में पढ़ना है। अब business services क्या, ये तो मैं आपको बता चुकी। कुछ एग्जाम्पल्स या टाइप्स ऑफ business services, जैसे बैंकिंग, जैसे इंश्योरेंस, जैसे कम्युनिकेशन, इसको हम कम्युनिकेशन कहते हैं, ठीक है। तो कम्युनिकेशन सर्विसेज है, ट्रांसपोर्टेशन है, उसके बाद यहाँ पे मैंने आपको वेयर हाउसिंग बताया था, ठीक है। ये सारी different different types of business services मैंने आपको बताई। बट आपके पूरे सिलेबस में तीन टाइप ऑफ business services को एक्सप्लेन किया गया है, उसको इन डिटेल आपको बताया गया है। कौन सी तीन टाइप है? तो आपको सबसे पहले यहाँ पे पढ़ना है बैंकिंग, ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे पढ़ना है इंश्योरेंस, then आता है आपका यहाँ पे कम्युनिकेशन सर्विसेज। ये three types of business services है जो आपके सिलेबस में गिवन है और इसको इन डिटेल हमें यहाँ पे पढ़ना है। और इसीलिए यहाँ पे हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं with the first type of business service जो कि है आपकी बैंकिंग। अब सबसे पहले बैंक क्या है? बैंक देखी सबने है, बैंक के बारे में सुना सबने है, बैंक के कुछ एग्जाम्पल्स पूछूंगी तो धड़ धड़ बहुत सारे नाम बोल दोगे, बट एग्जैक्टली बैंक है क्या?
तो यहाँ पे अगर बैंक की बात करें तो इंडियन बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट जो 1947 में बनी थी, जो सारे बैंकिंग ऑपरेशंस उनके एक्टिविटीज़ को गवर्न करती है, इस एक्ट ने बैंक का एग्जैक्ट डेफिनेशन आपको दिया है। तो इसको आप obviously as a definition exam में यूज कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे अगर बैंकिंग की बात करूँ तो what exactly is banking. सबसे पहली चीज, कोई भी अगर बैंक है तो हर एक बैंक यहाँ पे टू इंपॉर्टेंट चीजें करती है, टू इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज परफॉर्म करती है। सबसे पहली एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स, ठीक है, और उसके बाद लेंडिंग और गिविंग क्रेडिट। तो मैं कोई भी अगर बैंक की बात करूं तो टू इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज होती है, accepting of deposits, right, and lending of money to the public. ये दो एक्टिविटीज हर एक बैंक यहाँ पे करती है, राइट। इसी को आगे हम इन डिटेल समझते हैं, पहले डेफिनेशन को देख ले। एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स ऑफ मनी, किससे डिपॉजिट लोगे भाई, पैसा कौन देगा आपको, कौन देगा? तो हम जैसे लोग जिसको हम कहते हैं जनरल पब्लिक। क्यों पैसा लेती है? For the purpose of lending और इन्वेस्टमेंट। इसको मैं आगे आपको समझाती हूँ। बट बैंक क्या है? कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूट जो दो इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज करती है, एक पब्लिक से पैसा डिपॉजिट के तौर पे एक्सेप्ट करती है और उसी पैसे को लेके फिर यहाँ पे लोन्स के तौर पे लेंडिंग करती है, उधारी पे देती है, या तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट करती है। कैसे ये सिस्टम चलता, चलिए आइए यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे बेटा अगर कोई भी बैंक का बात करें या कोई भी बैंक की यहाँ पे बात करें तो लाइक I said bank के टू इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं। सबसे पहले वो क्या करता है, एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स, ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज वो क्या करता है, तो लेंडिंग और इन्वेस्टमेंट। ये कैसे काम करता है मैं अभी आपको बता देती हूँ, ठीक है। चलिए अब मान के चलिए पहली चीज बैंक के पास पैसा होना चाहिए, मतलब बैंक में पैसा आता है, कहाँ से आता है, तो पब्लिक यहाँ पे डिपॉजिट करती है। एग्जाम्पल लेते हैं, मान के चलिए मिस्टर ए है, Mister A deposited 1 lakh rupees in bank at 5% interest. बताती हूँ आपको। देखिए बैंक में पैसा डिपॉजिट करना कौन करता है, कैसे करता है, क्या होता है, समझाती हूँ। अब कोई भी बैंक की बात करें तो उनका काम होता है आपके पास जो सरप्लस पैसा है, अब जैसे आपने 1 लाख कमाया तो कमाया तो खर्चा भी होगा, खाना पीना, पढ़ाई, डॉक्टर, दवाई, बहुत सारे खर्चे होते हैं। तो सबसे पहले कोई भी व्यक्ति अगर कमाता है तो उसी कमाई में से वो पहली चीज अपने खर्चे को निकालता है, एक्सपेंसेस को निकालता है। तो 1 लाख आपने कमाया, आपका एक्सपेंस हो गया 40,000, बचा कितना? तो 60,000। ये जो भी सरप्लस इनकम होता है लोग इसको जाकर बैंक में डिपॉजिट करते हैं। दो इंपॉर्टेंट कारण, एक, बैंक में पैसा आपको लगता है कि शायद सेफ रहेगा। दूसरा सबसे जरूरी कारण, जो भी पैसा हम बैंक में जाके डिपॉजिट करते हैं, बैंक में जाके रखते हैं, एक तरीके से हम जाते हैं अकाउंट ओपन करते हैं, उस अकाउंट में पैसा रख देते हैं, तो उसके ऊपर बैंक हमें इंटरेस्ट देता है, ब्याज देता है। तो हमें लगता है कि अरे चलो बैंक में पैसा रखेंगे तो उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा तो थोड़ी सी इनकम और बढ़ जाएगी, राइट। तो वैसे ही मिस्टर ए थे, मिस्टर ए के पास 1 लाख रुपया सरप्लस में पड़ा था। तो उसने सोचा कि चलो ठीक है, ये 1 लाख रुपया मैं जाता हूँ बैंक में डिपॉजिट करता हूँ, 5% इंटरेस्ट मिलेगा तो एक साल के बाद ज़्यादा पैसा मुझे मिल जाएगा, चलो ठीक है। अब ये 1 लाख रुपया उसने जाके दिया बैंक को, लेकिन बैंक मिस्टर ए को ब्याज दे रहा है। क्यों दे रहा है? एक तो आप पैसा सेफ रखो, अलग अलग सर्विसेज दो, चेकबुक दिया, ये किया वो किया, और उसके बाद इंटरेस्ट भी दो। काहे? क्योंकि ये 1 लाख रुपया जब आपने यहाँ पे बैंक के पास रखा तो बैंक इसी 1 लाख रुपीस को किसी को लोन के तौर पे देगी। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए mister B wants to borrow, borrow मतलब उधारी पे पैसा लेना, 1 lakh rupees at 9% interest. यहाँ पे मिस्टर बी है, मिस्टर बी को पैसे की ज़रूरत है तो बैंक के पास गया। मिस्टर बी ने बैंक को बोला देखिए मुझे 1 लाख रुपए का लोन चाहिए और मैं 1 लाख के ऊपर 9% इंटरेस्ट देने तैयार हूँ। तो बैंक के पास ए का 1 लाख रुपया पड़ा था, बैंक ने वही 1 लाख रुपया यहाँ पे किसको दे दिया? बी को दे दिया। ठीक है, अब बी ने कितना इंटरेस्ट देने की बात की थी बैंक को? बी ने यहाँ पे 9% इंटरेस्ट दिया। बैंक को ए को कितना इंटरेस्ट देना है? 5% देना है। तो इन अ वे मैं कह सकती हूँ बैंक रिसीव्स 9% इंटरेस्ट। बैंक को मिस्टर बी से ब्याज मिला कितना? 9%। Bank has to pay 5% interest. Bank को ए को कितना इंटरेस्ट देना है? 5%। तो 9% मिला, 5% उसमें से देना है, तो यहाँ पे बचा कितना, आपका बैलेंस कितना है? तो बैलेंस है 4% इंटरेस्ट। तो ये जो 4% है ना, 4% है, ये एक तरीके से बैंक के लिए प्रॉफिट या तो एक तरीके से इनकम हो जाती है। देखिए बैंक की इनकम, पैसा, प्रॉफिट कहाँ से आता है? तो अलग अलग लोग बैंक में जाके अपने पैसे को डिपॉजिट करता है, वैसे ही बहुत सारे लोग बैंक से जाके लोन पे पैसा लेने के लिए जाते हैं। कभी भी डिपॉजिट पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो लोन के सामने कम होता है। तो बैंक 5% अगर इंटरेस्ट दे रहा है तो उसके अगेंस्ट सामने वाले से 9% ले रहा है। दोनों के बीच का डिफरेंस एक तरीके से बैंक के लिए इनकम बन जाती है। उसके अलावा बैंक यही पैसे को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से गोल्ड में इन्वेस्ट करना, प्रॉपर्टी, स्टॉक्स, इन चीज़ों में इन्वेस्ट करके इससे भी रिटर्न्स अर्न करती है। तो एक तरीके से बैंक का काम है एक जगह से पैसे एक्सेप्ट करना in the form of deposit, उन्हीं पैसों को फिर लोन के तौर पे सर्कुलेट करके इंटरेस्ट लेना, थोड़ा सा इंटरेस्ट डिपॉजिटर को देना, बाकी का खुद रखना in the form of incomes and profit. ठीक है, तो बैंक इसी तरीके से ये सर्कुलेट मनी को करके अपने इंटरेस्ट को अर्न करती है। तो I really hope banking का जो दो एक्टिविटीज है, accepting deposits and lending money, ये आपके लिए यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं different types of bank account पे। अब मैंने तो बोल दिया कि लोग अपना पैसा जाके बैंक में डिपॉजिट करते हैं, पर डिपॉजिट करने के लिए या as a customer, as a depositor, bank जो है आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ अकाउंट्स के ऑप्शन देती है। कौन सा अकाउंट ओपन करना है, कौन से अकाउंट में पैसा डिपॉजिट करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी ज़रूरत क्या है, आपको कितना इंटरेस्ट चाहिए और आपके पास कितनी सरप्लस इनकम है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सबसे पहले आता है आपका सेविंग्स डिपॉजिट अकाउंट। अब कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो बैंक में पैसा रखना चाहता है और उसको पता है कि मुझे पैसा कब भी ज़रूरत पड़ सकती है, तो जब चाहे इसको आप विड्रॉ कर सकते हो, राइट। ये सेविंग्स डिपॉजिट को बेटा यहाँ पे डिमांड डिपॉजिट्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डिमांड डिपॉजिट्स भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर मान के चलो मैं बैंक में गई, मैंने एक सेविंग्स अकाउंट ओपन किया, उस अकाउंट पे मैंने 5 लाख रुपए डिपॉजिट कर दिए। अब 10 दिन बाद मुझे किसी को 50,000 का पेमेंट करना था, तो मैंने बैंक को इंस्ट्रक्ट किया कि मेरे अकाउंट में 5 लाख रुपए है ना, उसमें से 50,000 इस व्यक्ति को पे कर दो, तो बैंक को करना होगा। जब आपके अकाउंट में से आप पैसे डिमांड करोगे, आपको चाहिए बैंक को देना होगा। तो कोई भी ऐसा व्यक्ति जो यहाँ पे छोटा छोटा यहाँ पे अकाउंट में पैसा डिपॉजिट करना चाहता है और ये फैसिलिटी चाहता है कि उस पैसे को जब वो चाहे, जब ज़रूरत हो, उसको विड्रॉ करके उसको अकाउंट से लेकर उसको यूज़ कर सके, वो व्यक्ति यहाँ पे सेविंग्स अकाउंट ओपन करता है या सेविंग्स डिपॉजिट अकाउंट ओपन करता है। पैसे विड्रॉवल करने के लिए यहाँ पे आपको सबसे पहले एक चेकबुक मिलती है, राइट। तो चेकबुक के द्वारा आप अपने अकाउंट से पैसे विड्रॉ भी कर सकते हो या अपने अकाउंट से किसी और के अकाउंट में ट्रांसफर भी कर सकते हो। दूसरी चीज, आपके अकाउंट का एक स्टेटमेंट, ट्रांजैक्शन डिटेल्स मेंशन होता है, ठीक है।
अभी देखिए साल भर में मैंने कईयों बार पैसा डाला होगा, कईयों बार विड्रॉ किया होगा, तो इसकी मुझे डिटेल्स चाहिए ना, तो इसीलिए बैंक आपको एक पासबुक देता है जिसमें आपके अकाउंट के सारे ट्रांजैक्शन की डिटेल्स मेंशन्ड होती है कि कब कब आपने कितना पैसा डिपॉजिट किया, कितना विड्रॉ किया, कितना बैलेंस है, ये सारी डिटेल्स इस पासबुक में आपको मिलती है। तो जैसे आप सेविंग्स अकाउंट ओपन करोगे आपको यहाँ पे एक चेकबुक और एक पासबुक दोनों यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है, जो ब्याज होता है, वो कम होता है। किसके कंपैरिजन में? तो बाकी जो दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ अकाउंट्स है, that is fixed deposit account and recurring deposit account, आगे बताऊंगी। सेविंग्स डिपॉजिट का मेन एम ये होता है कि आप आपके पैसे बैंक में सेफ रखो, थोड़ा बहुत ब्याज भी मिले और जब चाहे उसको विड्रॉ करना, ट्रांसफर करना, आप कन्वीनियंटली इस चीज को कर पाओ। सिंपल सी बात, ठीक है। बेस्ट पार्ट ये होता है कि इसमें कोई रेस्ट्रिक्शंस की कुछ समय तक पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते या जब चाहे तब पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते, ऐसे रेस्ट्रिक्शंस नहीं होते। लेकिन सर्टेन रेस्ट्रिक्शंस जैसे नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस या लिमिट ऑफ ट्रांजैक्शंस ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप बोलोगे कि एक दिन में मेरे को 100 बार विड्रॉवल करना है, तो वो सेविंग्स अकाउंट में पॉसिबल नहीं है। Limit of transactions per day आप कितना कर सकते हो, एक बार में आप कितना अमाउंट विड्रॉ कर सकते हो, इसके कुछ लिमिटेशंस होते हैं, बट ऐसे लिमिटेशंस नहीं है कि आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। ये सेट लिमिटेशंस होता है, बट कोई बड़ी बात नहीं है। मेन पर्पस होता है कि जब चाहे आप पैसा विड्रॉ कर सकते हो एंड जब चाहे आप डिपॉजिट भी कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा अकाउंट यहाँ पे आता है आपका करंट अकाउंट डिपॉजिट, ठीक है। या तो करंट डिपॉजिट या तो करंट अकाउंट बोलोगे तो भी चलेगा। अब यहाँ पे जैसे मैंने बोला कि सेविंग्स अकाउंट में कुछ limitations on the number of transactions होता है, बट मान के चलिए किसी का Business है, अब एक Business वाले को तो एक दिन में 100, 200, 1000, लाखों ट्रांजैक्शंस भी करने पड़ सकते हैं। अब स्केल ऑफ Business पे आपका बहुत बड़ा Business है तो एक दिन में आपको लाखों लोगों को भी सैलरी देनी पड़ सकती है। तो ऐसे केस में सेविंग्स अकाउंट से इतने सारे नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस तो आप नहीं कर सकते, और इसीलिए करंट अकाउंट मेनली किसके लिए बनाया गया है, तो ऐसे बिजनेसमैन के लिए बनाया गया है। इस अकाउंट में आपकी कोई भी limit on the number of transactions नहीं होती, जितनी बार चाहो उतनी बार डिपॉजिट और जितनी बार चाहो उतनी बार आप पैसा विड्रॉ कर सकते हो। एक दिन में चाहे 10,000 ट्रांजैक्शन करने हो आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो भी आपका विड्रॉवल होता है, जो भी आप पैसे इस अकाउंट से विड्रॉ करते हो, निकालते हो, चेक से होता है।
तो आपको एक चेकबुक मिलता है करंट अकाउंट का, उसमें आपको चेक बनाना है सेल्फ के नाम पे, बैंक में जाओ, चेक दो, पैसा विड्रॉ करो, उसको यूज करना है करो, बट चेक से सारा विड्रॉवल होता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, इनको एक स्पेशल फैसिलिटी मिलती है जो कि सेविंग्स अकाउंट में नहीं मिलती, जिसको कहते हैं ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। समझाती हूँ क्या होता है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। अब देखिए, फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए कि मिस्टर एक्स एक बिजनेसमैन है और उनका यहाँ पे एक बैंक में करंट अकाउंट है, ठीक है। उनके अकाउंट में करंटली बैलेंस मतलब कितना पैसा है, तो 1 लाख रुपीस है। मिस्टर ए का एक अकाउंट, एक बैंक में करंट अकाउंट है, उनके अकाउंट में अब भी कितना पैसा है, 1 लाख रुपया उनके अकाउंट में है। बट उनको यहाँ पे मिस्टर बी को पेमेंट करना है, कितने का, तो 1,10,000 रुपीस का पेमेंट करना है। अब जनरली क्या होता है, मेरे अकाउंट में 1 लाख रुपया है, मेरे को किसी को 1,10,000 देना है, तो मैंने अगर 1,10,000 का चेक दे दिया ना तो बाउंस हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। अरे खाते में 1 लाख रुपया है तो 1,10,000 आपके खाते से किसी को कोई कैसे पे करेगा, वो 10,000 कहाँ से आएगा। बट करंट अकाउंट में ये चेक बाउंस नहीं होगा। इसका कारण है क्योंकि करंट अकाउंट आपको देती है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का मतलब क्या होता है कि आपके अकाउंट में जितना पैसा है, जितना बैलेंस है, उससे ज्यादा आप विड्रॉ कर सकते हो या उससे ज्यादा का भी आप पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मिस्टर बी को 1,10,000 पे करना है, मिस्टर ए ने अपने खाते का चेक बना के दे दिया तो भी ये चेक यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। अब आप बोलोगे मतलब मैम 10,000 रुपये बैंक ने मिस्टर ए को दे दिया, नहीं, ये जो एडिशनल 10,000 रुपीज है, 1 लाख तो उसके पास ऑलरेडी था, बट 10,000 ये जो एडिशनल पैसा उसने यूज किया, ये पैसा किसका है, तो बैंक का है। तो बैंक एक तरीके से ये क्रेडिट के तौर पे, उधारी के तौर पे मिस्टर ए को दे रहा है कि भाई 1 लाख तो तेरे पास था, 10,000 हमारे तरफ से हमने तेरे को क्रेडिट दिया, और जब भी ये पैसा मिस्टर ए बैंक को रिटर्न करेंगे उनको इंटरेस्ट के साथ करना है। तो अब मान के चलो मैंने आज 1,10,000 का चेक दिया, 10 दिन बाद मैंने अकाउंट में 1 लाख रुपया डिपॉजिट किया, तो 10 दिन का 10,000 प्लस इंटरेस्ट माइनस हो जाएगा। तो मान के चलो 1,000 रुपया इंटरेस्ट है, तो आपने अकाउंट में 1 लाख रुपया डाला, उसमें से 11,000 यहाँ पे बैंक ले लेगा, बाकी पैसा आपके अकाउंट में पड़ा रहेगा। इन शॉर्ट, करंट अकाउंट में बिजनेसमैन को क्रेडिट फैसिलिटी मिलती है, एक यूनिक फैसिलिटी मिलती है जहां पे आपके अकाउंट में जितना बैलेंस है उससे ज्यादा का भी आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन कर सकते हो। बट सवाल ये है कितने का।
1,10,000 कर सकते हो, लेकिन मैम क्या 11 लाख के तो कर सकते हैं? जरूरी नहीं है। ये ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की बेटा एक लिमिट डिसाइड होती है। अगर बैंक कहता है कि आपकी लिमिट है यहाँ पे 60,000 रुपीज, तो उससे ज़्यादा नहीं ले सकते। 1 लाख रुपया है तो ज़्यादा से ज़्यादा 1,60,000 का ट्रांजैक्शन कर सकते हो। 2 लाख है तो ज़्यादा से ज़्यादा 2,60,000, मतलब 60,000 आपके बैलेंस के ऊपर का ट्रांजैक्शन कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। ये लिमिट प्री डिटरमाइंड होती है, सबके लिए स्टैंडर्ड नहीं होती है, सबके लिए अलग अलग होती है, डिपेंडिंग ऑन कितने पुराने हैं, क्या उनका क्रेडिट स्कोर है, ये सारी बहुत सारे फैक्टर्स होता है। बट कहने का मतलब ये है कि ओवरड्राफ्ट की भी एक लिमिट होती है। ऐसा नहीं कि चाहे उतना विड्रॉवल किया, लाख रुपया है, करोड़ का ट्रांजैक्शन कर दिया, not possible, not possible. ठीक है, तो यहाँ पे ये एक यूनिक फैसिलिटी है जो सेविंग्स अकाउंट में आपको कभी नहीं मिलेगी, लेकिन ये यूनिक फैसिलिटी के कुछ चार्जेस होते हैं, इसको याद रखना। करंट अकाउंट की अगर बात करें तो करंट अकाउंट में सबसे पहली बात आपको कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता। इंटरेस्ट तो नहीं मिलता, बट ये जो इतनी सारी सर्विस आपको बैंक दे रहा है ना कि चाहे उतने ट्रांजैक्शंस करो, कोई उसका कॉस्ट नहीं है, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, इसके लिए उल्टा आपको उनको कुछ सर्विस चार्जेस पे करने होते हैं, देने होते हैं। ठीक है, रेगुलर इंटरवल्स पे, कभी मंथली क्वार्टरली डिपेंड करता है बैंक टू बैंक और आपने जो मांगा है, रेगुलर इंटरवल पे आपको स्टेटमेंट्स मिलते हैं जिसमें आपके पूरे अकाउंट में ट्रांजैक्शंस हुए हैं उसका पूरा डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं टू the next जो कि है रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट। अब देखिए सेविंग्स अकाउंट और करंट अकाउंट तो दोनों डिमांड डिपॉजिट है। अकाउंट में पैसा डाला, जब आपकी मर्जी तब आपने उसको विड्रॉ किया, आपने जब डिमांड किया बैंक को आपको पैसा देना है। बट कुछ ऐसे डिपॉजिट्स होते हैं जिनको हम यहाँ पे कहते हैं टाइम डिपॉजिट्स। क्यों बेटा टाइम डिपॉजिट्स कहते हैं? क्योंकि ये एक फिक्स टाइम के लिए किया जाता है। अब रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट मतलब क्या? फॉर एग्जाम्पल let us से कोई एक बैंक है, बैंक में आपने एक रेकरिंग डिपॉजिट, या तो इसको जनरली शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं आरडी अकाउंट ओपन किया, राइट। तो सबसे पहले इसमें एक फिक्स्ड मंथली अमाउंट डिसाइड करना होता है। ठीक है, मान के चलिए कि मैंने फिक्स मंथली अमाउंट यहाँ पे रखा है 5000 रुपीज। ठीक है, तो एवरी मंथ 5000 रुपीज मेरे रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट, या तो इसको हम आरडी अकाउंट लिख देते हैं, मेरे recurring deposit account RD account में मुझे जमा करना है। जैसे मैंने अगर अकाउंट ओपन किया जनवरी में, ठीक है, जनवरी में इस अकाउंट में 5000 डाला, फिर फरवरी में डाला, फिर मार्च में डाला, फिर अप्रैल, मई, जून एंड सो ऑन। अगर ये अकाउंट मैंने ओपन किया है यहाँ पे 13 मंथ्स के लिए एट 8% इंटरेस्ट, ठीक है, तो 13 मंथ्स के लिए एवरी मंथ 5,000 रुपए मुझे इस खाते में यहाँ पे डिपॉजिट करने हैं। ध्यान से सुनो, रेकरिंग डिपॉजिट में क्या होता है? सबसे पहले तो एक अमाउंट आपको डिसाइड करना होता है कि हर महीने इस खाते में इतने पैसे मैं डालूंगी, वो 500 रुपया, 1000 रुपया, 5000 रुपया, कितना भी हो सकता है। आपने डिसाइड किया 5000 रुपीज, तो हर महीने फॉर नेक्स्ट 13 मंथ्स, 13 महीने का हो सकता है, 2 साल, 3 साल, 5 साल, ये भी आप डिसाइड करो। आप बोलते हो कि नहीं 13 महीने ठीक है, 13 महीने तक मैं 5000 रुपया डालूंगी। हर मंथ 13 महीने के लिए आपको इस अकाउंट में रेगुलरली 5000 रुपए डालना है। डेट भी फिक्स होती है, मान के चलो 5th of every month, तो 5th of every month पे 5000 रुपए आपको इस अकाउंट में यहाँ पे ऑटोमेटिकली डालने हैं। जनरली ये अकाउंट आपके सेविंग अकाउंट से लिंक होता है, तो ऑटोमेटिकली सेविंग अकाउंट से पैसा माइनस होकर रिकरिंग अकाउंट में चला जाता है। अब बैलेंस नहीं है तो फाइन लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे रिकरिंग अकाउंट में एक monthly fixed amount every month इस अकाउंट में ट्रांसफर होता है। जितने टाइम के लिए रिकरिंग डिपॉजिट किया, मान के चलो 13 मंथ्स, तो 13 मंथ्स के बाद, 13 मंथ्स के बाद अभी आपका अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट कितना जमा हुआ, तो आपने 13 मंथ्स के लिए 5 5 5 हजार रुपए यहाँ पे दिए, तो 65,000 रुपीज तो आपने ऑलरेडी दिए हैं। तो ये 65,000 rupees plus 8% compound interest after 13 months आपको वापस मिलेगा। इसको बोलते हैं रिकरिंग डिपॉजिट। ध्यान से सुनो, रिकरिंग डिपॉजिट में सबसे पहले टाइम फिक्स्ड होता है 13 मंथ्स, उसके बाद एक मंथली अमाउंट फिक्स्ड होता है जैसे 5,000। इंटरेस्ट भी आपको पहले से बताया जाता है जैसे कि 8% इस एग्जाम्पल में। तो रिकरिंग डिपॉजिट में आपको सेविंग्स अकाउंट से जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो ज़्यादा मिलता है, और ये टाइम डिपॉजिट है क्योंकि 13 महीने तक ये पैसे आपको विड्रॉ नहीं करने। अब बच्चे बोलते हैं मैम ऐसे थोड़ी FDRD तोड़ के विड्रॉ कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हो, बट फिर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम हो जाता है, आपको वो बेनिफिट नहीं मिलता, तो इसीलिए इसको नहीं करना होता है। फिक्स पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है और इसीलिए इसका कोई भी चेकबुक, कोई भी विड्रॉवल नहीं होता। क्या ये क्लियर है? ठीक है, चलिए आगे जाते हैं फिर नेक्स्ट पे, जो कि है आपका फिक्स डिपॉजिट अकाउंट। अब ये फिक्स डिपॉजिट अकाउंट भी एक तरीके से आपका टाइम डिपॉजिट है। फिक्स डिपॉजिट अकाउंट में बेसिकली क्या होता है, एक लमसम अमाउंट ठीक है, let us से कि यहाँ पे मेरे पास 1 लाख रुपीस है, ठीक है, फॉर फिक्स पीरियड, अगेन हम यहाँ पे लेते हैं 13 months at fixed rate of interest, जो कि है मान के चलिए 8.2% आप बैंक में रखते हो। तो मेरे पास 1 लाख रुपया, मैं बैंक में गई, मैंने बोला मुझे 1 लाख रुपया की 13 महीने की फिक्स डिपॉजिट करनी है। 1 लाख रुपया बैंक को दिया, उसने एक फिक्स डिपॉजिट अकाउंट ओपन किया, उसमें 1 लाख रुपए रखे, तो 13 महीने बाद मुझे 1 lakh rupees plus 8.2% compound interest after 13 months यहाँ पे रिसीव होगा। सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल बात है। अब जनरली बेटा फिक्स डिपॉजिट पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है ना, वो हमेशा सबसे ज्यादा आपको मिलता है। तो आप बोलोगे कि मैम बैंक में कौन सी जगह पे सबसे ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है, तो फिक्स डिपॉजिट में मिलता है। 1 लाख रुपए में पहले महीना एक इंटरेस्ट आएगा, फिर उसके ऊपर दूसरा, फिर उसके ऊपर, तो कंपाउंडिंग करके एंड में जो आपको इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा ना, वो रिकरिंग डिपॉजिट से भी ज्यादा आपको रिसीव होगा। रिकरिंग में हर महीना आपको थोड़ा थोड़ा डालना है, यहाँ पे एक साथ लमसम अमाउंट आपको एक फिक्स टाइम के लिए बैंक के पास रखना है। अगेन ये टाइम डिपॉजिट है, इसमें से विड्रॉवल किया, नेक्स्ट महीने 5,000 निकाल लिया, बीच में निकाल लिया, not possible. हाँ, फिक्स डिपॉजिट को आप बिना मेच्योरिटी के, मतलब 13 महीने के पहले ब्रेक कर सकते हो, बट फिर 8.2% आपको इंटरेस्ट यहाँ पे नहीं मिलेगा, उससे कम रिसीव होगा। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं। याद रखना यहाँ पे अमाउंट फिक्स्ड होगा, जो आप एक फिक्स टर्म के लिए यहाँ पे जैसे 13 मंथ्स के लिए डिपॉजिट करते हो, ये टर्म 6 मंथ्स टू 5 इयर्स हो सकता है। जितना ज्यादा टर्म उतना ज्यादा ब्याज। अगर मैं 13 महीने के बदले 5 साल के लिए डिपॉजिट अगर करूँ एक साथ कि 5 साल तक 1 लाख आपका, तो हो सकता है कि मुझे 8.2 से ज्यादा इंटरेस्ट मिले। It can be 8.4, 8.6 and so on. ठीक है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, यहाँ पे जो बैंक होती है वो आपको एक प्रूफ ऑफ डिपॉजिट देती है, जिसको FDR या फिक्स डिपॉजिट रिसीट कहते हैं। अब मैंने बैंक में पैसा डाला, एक साल के बाद मुझे बैंक से पैसा विद इंटरेस्ट लेना है, बट क्या प्रूफ है कि मैंने बैंक में पैसा डाला और वो मेरा ही है? तो इसीलिए जब भी हम एक फिक्स डिपॉजिट अकाउंट ओपन करते हैं तो ऐसा एक डॉक्यूमेंट आपको दिया जाता है जिसको FDR, fix deposit receipt कहते हैं। This is a proof of deposit कि भाई आपने इतना पैसा इतने ब्याज पे ये तारीख को डिपॉजिट किया था, ये दिन को वो मैच्योर होगा और आपको इतना पैसा मिलेगा। तो 13 महीने हो, ये रिसिप्ट लेके आपको बैंक के पास जाना है कि भाई मेरी डिपॉजिट मैच्योर हो गई, मुझे मेरा पैसा दे दो। वो रिसिप्ट लेगा, उसको कैंसिल करेगा, अकाउंट क्लोज करेगा, आपका 1 लाख रुपया प्लस इंटरेस्ट आपके सेविंग्स अकाउंट में ट्रांसफर कर देगा, पैसा आपका, उसका जो करना है करो।
ठीक है, तो ऑल इन ऑल बैंक में मल्टीपल टाइप्स ऑफ डिपॉजिट्स होते हैं। अगर आपको एक फिक्स टर्म के लिए रखना है, ज़्यादा ब्याज चाहिए तो फिक्स डिपॉजिट करो। एक साथ इतना पैसा नहीं है आपके पास, हर महीना थोड़ा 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 कर सकते हो तो रेकरिंग करो। आपको पैसा बैंक में रखना है सेफ्टी के लिए और जब चाहे तब विड्रॉ करना है अपने यूजेज के हिसाब से तो सेविंग्स ओपन करो। Business है, अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन चाहिए तो करंट अकाउंट ओपन करो। लेकिन ऐसे लोगों को क्या जिनको सेविंग भी चाहिए, फिक्स भी चाहिए, तो इसीलिए बैंकिंग आपके लिए एक न्यू टाइप ऑफ अकाउंट लेकर आया है जिसको हम यहाँ पे कहते हैं multiple options deposit account. So basically इस अकाउंट में आपको टू डिफरेंट अकाउंट के फीचर्स, जैसे for example savings plus fixed account के फीचर्स कंबाइन करके मिलता है। तो बेसिकली होता क्या है, देखिए सेविंग्स में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो लो है और फिक्स डिपॉजिट में यहाँ पे फिक्स टर्म है बट रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है, तो दोनों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। तो मैं अगर बैंक के पास जाती हूँ, मैं उनको कहती हूँ कि देखिए यहाँ पे एक अमाउंट के बाद, अब जैसे मैंने यहाँ पे लिमिट सेट कर दी है 5 लाख रुपीस, ठीक है, ये मैंने एक लिमिट सेट कर दी है। मैंने बैंक को यहाँ पे इंस्ट्रक्ट किया कि 5 लाख से ऊपर जब भी अमाउंट जाता है तो 50,000 रुपीस की FDR आप बनाते जाया करो फॉर 6 मंथ्स। ठीक है, तो मेरे अकाउंट में 4 लाख रुपए है, फिर 5 लाख हुए, फिर 6 लाख हुए, तो बैंक क्या करेगी, दो 50-50 थाउजेंड की एक FDR बना देगी 6 महीने के लिए। फिर 6 लाख 50 हो गया तो वापस वो 50,000 की बैंक क्या करेगी, FDR बना देगी। तो मुझे एक लिमिट सेट करके बैंक को देना है कि देखो मेरे सेविंग्स अकाउंट में 5 लाख रुपया होना चाहिए, 5 लाख के ऊपर जब भी पैसा जाए 50,000 कलेक्ट हो जाए तो उसका आप खुद ही FDR बना देना और 6 महीने के लिए बना देना। मैच्योर हो गया और बढ़ाना है तो मैं बढ़ाते रहूंगी, वो मेरी मर्जी है। तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन आपको मिलता है सेविंग्स अकाउंट का, आपको यहाँ पे विड्रॉवल का फायदा मिल गया कि जब चाहे वो 5 लाख रुपए में से आप विड्रॉ करो, प्लस ऊपर का जो अमाउंट है आपने उसका फिक्स डिपॉजिट कर दिया, तो यहाँ पे आपको फिक्स डिपॉजिट का रेट ऑफ इंटरेस्ट का बेनिफिट मिला। तो ये मल्टीपल ऑप्शंस अकाउंट भी अवेलेबल है। आप बोलोगे मैम मेरे को ऐसा नहीं करने का है, मेरे को सेविंग्स अकाउंट में से कुछ नहीं करने का है, जब मन करेगा खुद जाके FDR कराऊंगा, करा सकते हो, your choice, दोनों ऑप्शंस अवेलेबल है। ठीक है, चलिए यहाँ पे आगे जाते हैं नेक्स्ट पे। अब ये जो है these are different services जो बैंक्स देती है। अब दो सर्विसेज तो आपने पढ़ी कि एक तो बैंक का काम है पैसे एक्सेप्ट करना in the form of deposit, दूसरा बैंक का यहाँ पे काम होता है लोन्स देना, पैसे लेंडिंग करना, लोन देना, बोरोवर्स को पैसा देना। बट क्या सिर्फ इतना काम करता है बैंक? गलत। अगर बैंकिंग की बात करूँ तो पैसे एक्सेप्ट करना in the form of deposit और लोन देना, इसके अलावा भी बैंक बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज आपको देता है। जैसे सबसे पहले सर्विस बेटा यहाँ पे है आपका बैंक ड्राफ्ट। ठीक है, बैंक ड्राफ्ट का अगर बात करें तो इसको आप डीडी भी कहते हो या तो इसको आप डिमांड ड्राफ्ट भी कहते हो। ठीक है, बहुत बार ऐसे होता है कि स्कूल कॉलेजेस में हम एडमिशन लेते हैं तो हमें फीस पे करना होता है, तो कॉलेज हमको बोलता है अरे जा एक फीस जो है 5000 मान के चलो फीस है, तो 5000 का ना तो बैंक के पास से डिमांड ड्राफ्ट लेकर आ। क्या होता है एग्जैक्टली डिमांड ड्राफ्ट, ध्यान से सुनना। मुझे अगर 5000 का डिमांड ड्राफ्ट चाहिए, जो भी नियर बाय बैंक है मैं उनको बोलूंगी देखिए सर मुझे 5000 का डीडी बना के दीजिए। वो बैंक बोलेगा सबसे पहले मुझे 5000 रुपए दो, मैंने 5000 दिए। फिर वो बोलेगा अभी और 150 रुपया दो, तो मैं बोलूंगी 150 रुपया काहे का? अरे वो आपको डीडी बना के दे रहा है, वो आपको सर्विस दे रहा है, तो फ्री में तो काम कोई नहीं करता। तो जो भी अमाउंट ऑफ डीडी है, 5000 का डीडी बनाना है, 10,000 का डीडी बनाना है, वो तो आपको बैंक को वो पैसा देना ही है, प्लस उनका कमीशन या तो सर्विस चार्ज देना है। ठीक है, मैंने 5000 और 150 रुपये उस बैंक को दिया, बैंक वो पैसा लेगा, एक डिमांड ड्राफ्ट जो कुछ ऐसा दिखता है मेरे को बना के देगा। अब ये डिमांड ड्राफ्ट बेसिकली क्या मेंशन्ड है, कॉलेज का नाम या कॉलेज के अकाउंट का नाम, कि इस कॉलेज के खाते में 5000 रुपए डाल दो। कौन डालेगा? मैंने बैंक को पैसा दिया ना, बैंक उसके अकाउंट में पैसा डालेगा। सी बेसिकली क्या होता है, तो डिमांड ड्राफ्ट एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जहां पे एक खाते से दूसरे इंसान के खाते में पैसा ट्रांसफर होता है। तो आप बोलोगे मैम वो तो चेक ना, नहीं। अब देखिए चेक में क्या होता है, चेक अनसिक्योर्ड है, आपने चेक बना दिया 10 लाख का, आपके खाते में बैलेंस ही नहीं है, तो चेक तो बाउंस हो जाएगा, तो पैसा तो मिलेगा नहीं, फेल, तो पैसा आया ही नहीं, ठन ठन गोपाल, खत्म बात। डिमांड ड्राफ्ट ऐसा नहीं है। डिमांड ड्राफ्ट जनरली इसको सिक्योर्ड बोलते हैं क्योंकि इसमें जो अमाउंट ऑफ मनी है it is already received. मतलब 5000 बैंक ने पहले लिया फिर डीडी बनाया ना, तो ये डीडी का बाउंस होने का, कैंसिल होने का कुछ चांसेस है क्या बेटा? नहीं है, क्योंकि 5000 मैंने पहले दिया फिर बैंक ने मुझे डीडी बना के दिया, तो 5000 रुपया गारंटीड सामने वाले के खाते में मिलेगा। इसके लिए बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस डीडी मंगवाते हैं कि guaranteed of payment of fees यहाँ पे उनको मिल जाता है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं। It can be obtained from a bank after, याद रखना, only after depositing required amount in the bank and उनका कमीशन। तो आप बैंक को बोलोगे 5,000 का डीडी बना, तो पहले वो आपसे वो पैसे लेगा, कमीशन लेगा, फिर ही डीडी बना के देगा, क्योंकि सिक्योर्ड प्रॉमिस है भाई। जहां पे बैंक प्रॉमिस कर रहा है कि भाई मैं तेरे को 5,000 रुपए दूंगा, तो उसको फिर तुमने नहीं दिया तो क्या, तो इसलिए पहले पैसा दो फिर डीडी लो। ठीक है, तो डीडी एक चेक की तरह ही एक्ट करता है कि एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफर होता है, बस ये सिक्योर्ड होता है, और इसीलिए बैंक पहले पैसे लेता है फिर ये डीडी बनाता है। सामने वाले को आपको डीडी सबमिट करना है, वो व्यक्ति जैसे अपने बैंक में डीडी सबमिट करेगा, ठीक है, एक अकाउंट से उनके अकाउंट में 5,000 रुपये आ जाएंगे। कमीशन जो बैंक डीडी बना के देता है उसको मिलता है, सिंपल सी बात। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं टू the next, जिसको कहते हैं बैंकर्स चेक या तो पे ऑर्डर। एक तरीके से ये लोकल डीडी है। देखिए डिमांड ड्राफ्ट जो है इसका कोई एरिया लिमिट नहीं होता, लेकिन यहाँ पे बेटा मैं पे ऑर्डर की अगर बात करूँ तो पे ऑर्डर एक तरीके से डीडी की तरह ही काम करता है, इसमें भी गारंटी ऑफ पेमेंट रहता है, बट डिफरेंस इतना है कि जनरली ये विद इन the town काम करता है, इसलिए इसको लोकल डीडी कहते हैं। तो एक पर्टिकुलर टाउन में अगर आपको किसी को पेमेंट करना है तो यहाँ पे पे ऑर्डर बना के आप दे सकते हो। पहले पैसे डिपॉजिट करना है, पे ऑर्डर उसको जाके देना है, वो जैसे डिपॉजिट करेगा उसको पैसा आ जाएगा। डिफरेंस इतना है कि डीडी की कोई लोकल लिमिट नहीं होती, कहीं पे भी इसको दे सकते हो। पे ऑर्डर की एक लोकल लिमिट होती है, एक एरिया लिमिट होती है, और पे ऑर्डर पे इसीलिए जनरली कमीशन चार्ज होता है, but compare to demand draft कम होता है। तो डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, बस ये एक एरिया तक चलता है, डीडी कहीं पे भी चलता है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं टू the next, जिसको कहते हैं ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी में जो करंट अकाउंट होल्डर होता है, जो बिजनेसमैन होता है, वो अपने अकाउंट बैलेंस से ज़्यादा विड्रॉ कर सकता है। जितना भी ज़्यादा विड्रॉ और जितने दिन के लिए किया उस हिसाब से उस पैसे को इंटरेस्ट के साथ उसको बैंक को लौटाना भी पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट जो है उसको कहते हैं कैश क्रेडिट। अब देखिए कैश क्रेडिट बेसिकली क्या होता है, तो आप कोई भी चीज़ को एज ए सिक्योरिटी रखे, चाहे वो गोल्ड हो, चाहे वो कोई एसेट हो, जैसे बाइक है, गाड़ी है, घर है, गोल्ड है, स्टॉक्स है, जैसे शेयर्स है, तो उसको गिरवी रख के बैंक के पास सिक्योरिटी के तौर पे रख के बैंक से आप यहाँ पे कैश क्रेडिट के तौर पे, उधारी के तौर पे ले सकते हो। जाहिर सी बात है इस पे भी ब्याज है जो आपको बैंक को लौटाना है, वरना आपका एसेट बेचकर बैंक उस पैसे को रिकवर कर सकता है। बट याद रखना यहाँ पे कैश क्रेडिट विदाउट कोई कोलैटरल सिक्योरिटी आपको नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं टू the next, जो कि है डिफरेंट टाइप्स ऑफ लोन।
अब लोन जो है short, medium, long term of loan होते हैं। बेसिकली जो लोन डिसाइड होता है वो डिसाइड होता है on the basis of time period. ठीक है, तो आपने 1 साल के लिए, 5 साल के लिए, 10 साल के लिए, 30 साल के लिए, कितने टाइम के लिए लोन लिया, उसके बेसिस पे लोन शॉर्ट टर्म है, मीडियम टर्म है या लॉन्ग टर्म है, ये डिसाइड होता है। तो लोन में क्या होता है, एक लमसम अमाउंट यहाँ पे आप बैंक से बोरो करते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे लोन लिया ऑफ 30 लाख रुपीस कर देते हैं, चलो इसको आपने यहाँ पे मान के चलिए लोन लिया ऑफ 30 लाख रुपीस, टर्म कितना, तो यहाँ पे 20 इयर्स, 20 साल के लिए आपने 30 लाख का लोन लिया, इंटरेस्ट कितना, तो 8.2% इंटरेस्ट पे। ठीक है, तो आपने 30 लाख का लोन लिया 20 इयर्स के लिए 8.2% इंटरेस्ट पे, तो आप बोलोगे ठीक है फिर 20 साल के बाद हमें बैंक को यहाँ पे 30 लाख रुपया पे करना है। नहीं, ये जो लोन का पेमेंट होता है, ठीक है, ये पेमेंट हमेशा होता है EMI में, मतलब इजी मंथली इंस्टॉलमेंट। ठीक है, तो जो भी अमाउंट है प्लस इंटरेस्ट, इसके मुताबिक 20 इयर्स के लिए ये डिवाइड किया जाएगा, 20 इंटू 12 मंथ्स उससे डिवाइड किया जाएगा। तो मान के चलिए यहाँ पे आपको मंथली बैंक को पे करना है 24,000 रुपीस। तो हर महीने 24,000, 24,000, 24,000, 24,000 आपको पे करना है जब तक आपका 30 लाख विद इंटरेस्ट पूरा नहीं होता। जनरली 20 इयर्स में ये पूरा होगा। तो जैसे इंटरेस्ट बढ़ा तो टर्म भी बढ़ता है, ऐसे बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं। बट बेसिकली लोन क्या होता है, एक तो आपको बड़ा लमसम अमाउंट बैंक उधारी पे देता है, फिक्स सम होता है कि कितने सालों में लौटाना है, और फिक्स इंटरेस्ट होता है कि भाई इसके ऊपर कितना इंटरेस्ट लगेगा। अब RBI ने इंटरेस्ट चेंज किया तो इसके ऊपर भी इंटरेस्ट चेंज होता है। ठीक है, इसके लिए जनरली इसको नाम क्या दिया जाता है, इसको कहते हैं फ्लोटिंग इंटरेस्ट। ठीक है, अब देखिए लोन की बात करें तो लोन यहाँ पे हमेशा आपको इंस्टॉलमेंट्स में पे करना होता है। तो अगर मैंने गाड़ी ली 7 साल के लोन के लिए, तो 7 साल में हर महीने थोड़ा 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 करके मुझे उसका पेमेंट करना है। कितने साल के लिए ये लोन लिया है, 1 साल, 5 साल, 10 साल, तो उस हिसाब से वो शॉर्ट है, मीडियम है, लॉन्ग टर्म लोन है, ये यहाँ पे डिसाइड किया जाता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ लोन्स पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो वेरी करता है। जैसे कार लोन पे अलग होगा, होम लोन पे अलग होगा और अलग अलग लोगों के लिए अलग होगा। इसको हमेशा याद रखना।
ठीक है, चलिए आगे जाते हैं अब हम टू the next, जो कि है आपका ई बैंकिंग। ठीक है, जैसे मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता चुकी हूँ कि बैंकिंग की बात करें तो पहले तो ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ बैंकिंग होते थे, आप बैंक जाते थे, लाइन में खड़े रहते थे, विड्रॉ करना है कैश तो पहले स्लिप भरो दो, फिर एक टोकन मिलेगा, टोकन अनाउंस होगा, फिर जाओ कैश लो गिनो, ये सारी चीज़ें होती थी। बट अब है ना ये दुनिया थोड़ी सी डिजिटलाइज हो गई है, टेक्नोलॉजी आ गई है, तो टेक्नोलॉजी को बैंक कैसे इस्तेमाल ना करें, और इसीलिए आजकल जो बैंकिंग है उसको हम इंटरनेट के द्वारा कर सकते हैं, अपने लैपटॉप मोबाइल से घर बैठे। इसी को कहते हैं ई बैंकिंग। ये ई बैंकिंग का पूरा नाम क्या या फुल फॉर्म क्या, तो इसको आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग। ठीक है, ई बैंकिंग एग्जैक्टली क्या है, तो कोई भी व्यक्ति इंटरनेट के माध्यम से अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल पे बहुत सारी यहाँ पे डिफरेंट बैंकिंग एक्टिविटीज बैंक के वेबसाइट या तो एप्लीकेशन के द्वारा कर सकता है, इसी को कहते हैं ई बैंकिंग। घर बैठे मैं अपने अकाउंट को ओपन करके अपने अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकती हूँ। मुझे यहाँ पे देखना है कि मेरे अकाउंट में कितना बैलेंस है तो मैं चेक कर सकती हूँ। मुझे मेरी पासबुक चेक करनी है, डिफरेंट ट्रांजैक्शन चेक करना है तो मैं कर सकती हूँ। तो घर बैठे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के द्वारा इंटरनेट के माध्यम से बैंक की गिवन वेबसाइट या तो मोबाइल एप्लीकेशन के द्वारा अगर आप बैंकिंग एक्टिविटीज कर सकते हो तो इसी को कहते हैं ई बैंकिंग या तो डिजिटल बैंकिंग। ठीक है, याद रखना इसके लिए इंटरनेट होना पहली चीज़ तो ज़रूरी है। बैंक की एक वेबसाइट या मोबाइल एप्लीकेशन जिसमें आपका लॉगिन आईडी पासवर्ड होता है, यूनिक लॉगिन यूनिक पासवर्ड होता है, जिससे आप आपके अकाउंट पे लॉगिन करके ये सारी चीज़ें बैंकिंग एक्टिविटीज़ कर सकते हो। ठीक है, ई बैंकिंग अगर बात करें तो ये सर्विसेज जो है बैंक प्रोवाइड करती है और इसीलिए इसको ई बैंकिंग यहाँ पे कहा जाता है। बहुत सारी बैंक से अभी तो मैं कहूँगी हर बैंक है वो अपने कस्टमर्स को ई बैंकिंग सर्विसेज देती है, जैसे mobile banking, NEFT, RTGS, net banking, ये सारी जो सर्विसेज है this is E banking. ठीक है, जैसे मोबाइल बैंकिंग है तो घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन में आप यहाँ पे एप्लीकेशन में लॉगिन करके चेकबुक के लिए अप्लाई करना, पासबुक चेक करना, account balance, account statement check करना कर सकते हो। नेट बैंकिंग है तो लैपटॉप में बैंक की वेबसाइट पे गए, लॉगिन आईडी पासवर्ड डाला, अपने अकाउंट में से एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पैसा ट्रांसफर करना है, अकाउंट डिटेल्स चेक करना है, तो ये चीज़ें भी आप यहाँ पे कर सकते हो और इसी को ई बैंकिंग कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे सारी बैंकिंग की चीज़ें घर बैठे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पे इंटरनेट के माध्यम से की जाती है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं अब टू the next.
Benefits of e banking. अब देखिए ई बैंकिंग के फायदे दोनों को है, किस दोनों को? तो सबसे पहले ई बैंकिंग के फायदे कस्टमर्स को क्या है। अब जैसे आप एक बैंक में अकाउंट ओपन कराते हो, वो बैंक आपको ई बैंकिंग फैसिलिटी देती है, तो एज अ कस्टमर आपको इसका क्या फायदा है? सबसे पहली एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे पूरी ट्रांसपेरेंसी होती है, क्योंकि जो भी ट्रांजैक्शंस है, ये ट्रांजैक्शंस का बेटा प्रॉपर रिकॉर्ड आपके पास होता है। अब जब चाहो अपने एप्लीकेशन में देख सकते हो कि आपने पैसा कितना डिपॉजिट किया, कब किया, कितना पैसा आपने विड्रॉ किया, कब किया। ये पूरी ट्रांसपेरेंसी, हर एक ट्रांजैक्शन छोटे से छोटा यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, बैंक का टाइमिंग होता है, सुबह 11 से 4, 11 से 1, 2 से 5, तो बैंक की टाइमिंग होता है। संडे को बंद, बैंक हॉलीडे को बंद, लेकिन ई बैंकिंग का कोई टाइम नहीं है। संडे को आपको ट्रांजैक्शंस करना है, चेकबुक आपको अप्लाई करना है, पासबुक चेक करना है, घर बैठे कर सकते हो। रात को, आधी रात को ट्रांजैक्शन करना है, कर सकते हो। देखो ई बैंकिंग का कोई टाइम, कोई छुट्टी नहीं होता। ये 365 days 24 hours 7 days a week चालू रहता है। तो टाइम देखना, टाइम के मुताबिक बैंक जाना, ये झंझट खत्म, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे कस्टमर्स जब जहां से चाहे वहां से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। पहले कैसे आपको हर चीज के लिए बैंक भागना पड़ता था, अब आप घर बैठे ट्रेन में से, ऑफिस में से, गाड़ी में से, ट्रैवल करते वक्त जब चाहे अपने बैंकिंग ट्रांजैक्शंस कर सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि यहाँ पे एक फाइनेंशियल डिसिप्लिन। देखो हर तरीके से आपका एक तरीके से ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होता है, ठीक है। तो पैसे कितने बाकी है, कितने आपने ट्रांजैक्शंस किए, करेंटली बैलेंस कितना है, तो एक फाइनेंशियल डिसिप्लिन आ जाता है कि भाई इतना पैसा मैं इस महीने यूज़ कर चुका हूँ, इतना ही पैसा अकाउंट में बाकी है, तो भाई संभलो, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है कि एक बेस्ट चीज़ यहाँ पे कस्टमर सेटिस्फैक्शन आपको मिल जाता है। देखिए पहले कैसे होता था कि बैंक में जाने के लिए मोस्ट ऑफ the time जो जॉब करने वाले लोग हैं उनको कहीं ना कहीं छुट्टी लेनी पड़ती थी, ठीक है। तो कस्टमर्स को ऐसे लगता था अरे यार बैंक जाना आज तो 6 घंटे बर्बाद, बट अब ऐसा नहीं है। तो हर एक बैंक आज कस्टमर्स को ई बैंकिंग सर्विस दे रही है। क्यों? क्योंकि कस्टमर्स की नीड है, उनकी नीड को आप पूरा करके कहीं ना कहीं कस्टमर्स को बेटर सर्विसेज देके सेटिस्फाई कर रहे हो कि भाई वो आपके बैंक के साथ हमेशा जुड़े रहे। तो यहाँ पे एज ए कस्टमर जाहिर सी बात है बहुत सारे आपको बेनिफिट्स है, बट बैंक को भी तो फायदा है। ऐसा नहीं है कि कस्टमर को बैंक को नुकसान है, नहीं। देखिए बैंकिंग के तौर पे सबसे पहली चीज आपको एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिला। अब बैंक में भी बहुत कंपटीशन है बेटा, बैंकिंग सेक्टर में कितनी सारी प्राइवेट बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक है, गवर्नमेंट बैंक है, इतनी सारी बैंक है। तो कस्टमर आपके बैंक में आएगा, आपके बैंक में अकाउंट ओपन करेगा, क्यों?
अगर आप उनको अच्छी सर्विसेज दोगे। तो आप उनको ई बैंकिंग दे रहे हो, डिफरेंट सर्विसेज दे रहे हो, मोबाइल बैंकिंग भी दे रहे हो, नेट बैंकिंग भी दे रहे हो, बेटर सर्विस दोगे तो कस्टमर क्यों नहीं आएगा मेरे दोस्त। तो बेटर सर्विसेज देके कहीं ना कहीं आप ज़्यादा कस्टमर्स को आपके बैंक में आके अकाउंट ओपनिंग के लिए कन्विंस कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है कि देखिए ई बैंकिंग में unlimited network to the bank है एंड इसमें कोई भी ब्रांचेस का लिमिटेशन नहीं है। ऐसा नहीं है कि मुझे मेरे घर के नज़दीक के ब्रांच का ही ट्रांजैक्शन करना है। अरे मेरा अगर ब्रांच दूसरे भी कोई स्टेट में है ना, तो वहाँ का भी ट्रांजैक्शन मैं यहाँ बैठे कर सकती हूँ। तो कोई ब्रांच लिमिटेशन, घर के नज़दीकी बैंक होना चाहिए, उधर का ही करना चाहिए, ऐसा नहीं है। सारे बैंक्स इसमें जुड़ जाते हैं, इंटीग्रेट हो जाते हैं। तो आप एक जगह से कोई भी बैंक जो कहीं पे भी है उसका ट्रांजैक्शंस कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो ब्रांचेस पे लोड है भाई वो कम हो गया। देखिए कैसे होता है ना, पहले ब्रांचेस पे बहुत लोड होता था, कस्टमर्स आते थे, भीड़ लगती थी, लाइन लगती थी। अभी उसमें चालू दिन है, जैसे 3 दिन छुट्टी आ गई, फिर नेक्स्ट दिन बैंक जाना is like a task, जंग लड़ने जैसा है, ठीक है। बट यहाँ पे भी ऐसा नहीं है। देखिए लोग ई बैंकिंग सीख गए हैं, नंबर ऑफ पीपल जो बैंक जाते हैं ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो गया है। बैंक्स ने अपना सारा डेटा एक साथ कंपाइल कर लिया है, तो कोई भी ब्रांच का कोई भी व्यक्ति का डेटा चाहिए तो आपको एक जगह पे आसानी से मिल जाता है। तो बुक्स चेक करो, रिकॉर्ड्स चेक करो, ये भी झंझटें कहीं ना कहीं कम हो गई है। पहले लोग जाते थे मेरे खाते में कितना बैलेंस है, अब तो एक मिस कॉल मारो खाते का बैलेंस पता चल जाता है, कब कौन ट्रांजैक्शन किया आपको डिजिटल पासबुक ये मिल जाता है। तो ये सारी फैसिलिटी से बैंक का भी जो वर्कलोड है कहीं ना कहीं वो रिड्यूस हो चुका है। तो benefits of e banking customers को भी है और कहीं ना कहीं इसके फायदे जो है वो आपके बैंक को भी बिल्कुल है। ई बैंकिंग में क्या क्या आपको सर्विसेज मिलती है ये जानना भी बहुत ज़रूरी है। ई बैंकिंग क्या है चलो समझ गए, ई बैंकिंग के फायदे समझ गए, बट ये फायदों को लोगे कैसे, क्या डिफरेंट सर्विसेज है? तो सबसे पहले यहाँ पे डिजिटल पेमेंट में आता है आपका डेबिट कार्ड। ये पहली चीज तो ये समझ लो, एटीएम कार्ड और डेबिट कार्ड सेम है, पहली चीज तो ये। तो क्या होता है डेबिट कार्ड? अब देखिए मेरे अकाउंट में 10 लाख रुपया है, मैंने एक बैंक में सेविंग्स अकाउंट ओपन किया, वो अकाउंट में 10 लाख रुपया है। तो मुझे सेविंग्स अकाउंट में एक डिमांड डिपॉजिट है, बोलते हैं जब चाहे तब आप विड्रॉ कर सकते हो। तो मेरे को आज पैसा चाहिए तो बैंक में जाओ, लाइन लगाओ, पैसा विड्रॉवल का स्लिप लो, फिर टोकन लो, फिर नंबर आएगा, फिर जाओ, फिर कैश कलेक्ट करो। छुट्टी का दिन करना है तो, रात को करना है तो इसीलिए बैंक्स ने आपको दी है एक debit card facility. Debit card एक तरीके से क्या होता है तो एक प्लास्टिक कार्ड होता है, कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। इधर मेंशन होता है डेबिट कार्ड, ठीक है, इधर आपके बैंक का नाम मेंशन होता है, यहाँ पे आपका कार्ड नंबर मेंशन होगा जो हर एक कार्ड का यूनिक होगा, अलग होगा। ठीक है, यहाँ पे कार्ड का आपका एक्सपायरी मेंशन होगा कि कब ये कार्ड एक्सपायर होगा, और ये कार्ड के बैक साइड पे इसका CVV mention होगा, जो हमेशा यहाँ पे 3 डिजिट CVV होगा, याद रखिएगा। तो डेबिट कार्ड बेसिकली क्या है? सबसे पहली चीज, डेबिट कार्ड एक ऐसा कार्ड है जो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट से लिंक्ड होता है। अगर आपको आपके अकाउंट से कोई भी ट्रांजैक्शन करना है, कहीं पे भी पेमेंट करना है, इस डेबिट कार्ड के द्वारा कर सकते हो। मोस्ट ऑफ the businesses के पास, मोस्ट ऑफ the sellers के पास एक पॉइंट ऑफ सेल्स करके मशीन होता है। आपने वो मशीन देखा होगा जिसमें ऐसे कीपैड होता है जिसके अंदर ऐसे कार्ड डालते हैं, उसी को कहते हैं पॉइंट ऑफ सेल्स। ये जो मशीन होता है उस बैंक के कंप्यूटर से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है। तो ये जो कार्ड होता है ना, इसमें आपने देखा होगा ऐसी गोल्डन चिप होती है। ठीक है, ये जो गोल्डन चिप होती है इसमें सारा आपका बैंकिंग डिटेल्स और डेटा कनेक्टेड होता है। तो जैसे वो कार्ड डाला, वो चिप का डेटा वो मशीन रीड करेगा और उसको बैंक के सिस्टम से कनेक्ट करेगा। अब बैंक के सिस्टम से जैसे कनेक्ट करेगा वो आपके अकाउंट से कनेक्ट होके आपके अकाउंट से आप उसमें ट्रांजैक्शंस कर सकते हो। तो कार्ड डाला, ट्रांजैक्शन किया, नहीं मेरे दोस्त, हर एक कार्ड का एक पिन सेट होता है। ये पिन हमेशा 4 डिजिट पिन होता है। ये पिन ही आइडेंटिफिकेशन है कि आप ओनर ऑफ the card हो, और इसीलिए ये पिन किसी को नहीं बताना है। ये प्रूफ है कि आप ओनर ऑफ the card हो, कार्ड आपका है और आप अपने खाते से ट्रांजैक्शन कर रहे हो। तो किसी के हाथ कार्ड लग भी गया, पिन नहीं पता, तो they can not use it. ठीक है, तो यहाँ पे ये जो कार्ड है सबसे पहला पॉइंट ऑफ सेल्स मशीन में डालोगे, वो आपके बैंक से कनेक्ट करेगा, उसके सिस्टम से कनेक्ट करेगा, आपका डेटा रीड करके आपके अकाउंट से कनेक्ट करेगा। जो भी अमाउंट आपको पे करना है वो एंटर करके जैसे आप उसमें 4 डिजिट यूनिक पिन है वो डालोगे, वो पैसा जो है आपके अकाउंट से सेलर के अकाउंट में यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा। इसको हमेशा याद रखिएगा। ठीक है, देखिए जैसे मैंने आपको बताया था ये एक डेबिट कार्ड है, ये गोल्डन चिप है जहां पे आपका पूरा डेटा मेंशन होता है। ठीक है, इसको कहते हैं कार्ड नंबर। ठीक है, ये कार्ड नंबर हमेशा 16 डिजिट होता है, राइट। यहाँ पे इसकी वैलिडिटी है, ठीक है, यहाँ पे आपका नाम होगा जिसके नाम पे ये कार्ड है। इसी कार्ड के बैक साइड पे एक CVV जो 3 डिजिट होगा, 3 डिजिट CVV यहाँ पे होता है, ठीक है। प्लस एक पिन आपको इस कार्ड के लिए सेट करना होता है। पिन एंटर करने के बाद ही ये डिटेल्स आपको मिलती है, मतलब आपका अकाउंट से वो कनेक्ट करके ट्रांजैक्शन होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, डेबिट कार्ड से जो भी ट्रांजैक्शन करना है वो आपके अकाउंट से होता है। तो अकाउंट में जितना पैसा है उतना ही मैक्सिमम ट्रांजैक्शन हो सकता है। आपके अकाउंट में 1 लाख रुपया है, आपको डेबिट कार्ड से 1,20,000 का ट्रांजैक्शन करना है, क्या आप कर सकते हो? नहीं। जितना अकाउंट बैलेंस है उतने का ट्रांजैक्शन इस डेबिट कार्ड से आप कर सकते हो। सिंपल सी बात, ठीक है। डेबिट कार्ड एक ऐसा प्लास्टिक कार्ड है जिससे पैसा एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में आप पॉइंट ऑफ सेल्स मशीन के द्वारा ट्रांसफर कर सकते हो। सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए अब डेबिट कार्ड का भाई भाई कौन आता है? भाई मेरा क्रेडिट कार्ड। अब देखिए क्रेडिट कार्ड की बात करें तो दिखने में तो कहीं ना कहीं वो डेबिट कार्ड की तरह ही होता है, सेम टू सेम, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर क्रेडिट कार्ड की बात करें तो ये ऐसे कार्ड है, लिखा होगा क्रेडिट कार्ड, ठीक है। यहाँ पे 16 डिजिट का आपका कार्ड नंबर होगा, ठीक है। यहाँ पे ओनर ऑफ the card का नेम होगा, बैंक का नाम होगा एंड यहाँ पे आपका एक्सपायरी या तो वैलिडिटी होगा, ठीक है। कार्ड के बैक साइड पे CVV 3 digit. तो फर्क क्या है? सब कुछ तो सेम है, वही कार्ड नंबर, वही नाम, वही बैंक का नाम, वही एक्सपायरी, वही CVV, same है भाई। फर्क है, डिफरेंस यहाँ पे ये है कि क्रेडिट कार्ड कोई भी अकाउंट से लिंक नहीं होता है। तो जो बैंक का क्रेडिट कार्ड है उस बैंक में आपका अकाउंट होना जरूरी है क्या? पहली बात तो नहीं। क्रेडिट कार्ड की अगर बात करें तो क्रेडिट कार्ड एक तरीके से आपको ओवरड्राफ्ट या तो आप कह सकते हो क्रेडिट लिमिट देती है। तो मान के चलिए कि मेरा क्रेडिट कार्ड का क्रेडिट लिमिट है 1 लाख रुपीस, ठीक है। इस कार्ड से अप टू 1 लाख रुपीस का ट्रांजैक्शन में हर महीने लिमिट मंथली सेट होती है, हर महीने 1 लाख तक का ट्रांजैक्शंस कर सकती हूँ। मुझे पैसे आज लेने हैं, एक मंथ पूरा होने के बाद वो पैसा पे करना है हर मंथ। याद रखना यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का बेटा मंथली बिल जनरेट होता है। तो मान के चलो कि यहाँ पे लेटर से कि दिसंबर मंथ में आपने क्रेडिट कार्ड से 20,000 रुपीस यूज किए, 20,000 का ट्रांजैक्शन किया, इसका बिल जनरेट होगा जनवरी में, तो जनवरी में 20,000 रुपीस का बिल आएगा जो आपको पे करना है। तो खर्च आज करो, पेमेंट कल करो। एक तरीके से ये आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, क्रेडिट फैसिलिटी, उधारी पे पैसा मिल रहा है कि दिसंबर में हमने आपको उधारी दिया, आप जनवरी में पे करो, फिर जनवरी में जो भी खर्च किया फरवरी में पे करो, मतलब खर्च आज करो, पे कल करो। बाकी चीजें इसमें याद रखना सेम होती है। क्रेडिट लिमिट हमेशा कंपनी फिक्स करती है, बहुत सारे उसमें फैक्टर्स होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सभी की क्रेडिट लिमिट सेम होती है, किसी की 20,000, किसी की 10, किसी की 50, किसी की 1 लाख, किसी की 10 लाख भी हो सकती है। ठीक है, चलिए यहाँ पे आगे जाते हैं नेक्स्ट फैसिलिटी के पास, जिसको कहते हैं NEFT, या तो फुल फॉर्म है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। अब देखिए NEFT की अगर बात करें तो NEFT basically क्या है, आप एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पे यहाँ पे पैसे डिजिटली ट्रांसफर कर सकते हो। तो मेरे अकाउंट से मुझे अगर किसी एक्स को पेमेंट करना है तो उसके अकाउंट में मुझे 20,000 रुपए मेरे अकाउंट से डालने हैं, तो मैं NEFT के द्वारा ये ट्रांसफर डिजिटली ऑनलाइन यहाँ पे कर सकती हूँ। बट याद रखना इसका जो भी सेटलमेंट होता है नेट बेसिस पे होता है। फॉर एग्जाम्पल मान के चलो कि अभी मैं सोचती हूँ कि मुझे मिस्टर एक्स को 20,000 रुपीज देना है, तो मैंने NEFT किया मेरे अकाउंट से 20,000 मिस्टर एक्स के अकाउंट में डालने के लिए, तो अभी के अभी वो पैसा ट्रांसफर हो जाएगा क्या? नहीं। याद रखना कि एवरी डे, ठीक है, इसका एक फिक्स्ड टाइम होता है। Let us से टाइम है 4 PM, ठीक है, तो 4 बजे तक जो भी NEFT transaction हुआ, जैसे फॉर एग्जांपल 11 बजे एक 5,000 का NEFT हुआ, 12 बजे एक 2,000 का NEFT आया है, 1 बजे एक 6,000 का आया है, 2 बजे एक 2,000 का आया है, एंड सो ऑन। ये सारे ट्रांजैक्शंस कलेक्ट होंगे। 4 बजे एक साथ ये सारे ट्रांजैक्शंस किए जाएंगे। तो NEFT net basis पे होता है, ऐसा नहीं कि अभी पैसा आपने ट्रांसफर किया तुरंत वो सामने वाले के खाते में पहुंच गया, नहीं, एक फिक्स टाइम होता है जब सारे ट्रांजैक्शंस को किया जाता है और उसी टाइम पे वो ट्रांजैक्शंस होके उस व्यक्ति के खाते में पैसा आएगा। ठीक है, तो इसको कहते हैं net basis settlement. Fix time पे ही ये सेटलमेंट होता है। NEFT की कोई भी मिनिमम वैल्यू नहीं है, छोटे से छोटे अमाउंट का आप NEFT कर सकते हो, छोटे से छोटे अमाउंट का transaction from one account to another account यहाँ पे कर सकते हो। करंटली इंडिया में ऐसी 75,000 बैंक ब्रांचेस है जो NEFT facility देती है। आजकल हर बड़ी बैंक है जो ये NEFT facility देती है। ठीक है, NEFT से सिमिलर होता है RTGS, जिसको रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट कहते हैं।
दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आरटीजीएस को एनईएफटी से अलग बनाता है। सबसे पहली चीज, आरटीजीएस की एक लिमिट होती है, एक मिनिमम लिमिट होती है मेरे दोस्त, कितनी होती है? तो यहाँ पे आरटीजीएस की मिनिमम लिमिट है 2 लाख रुपए। तो 2 लाख रुपए से नीचे का ट्रांजैक्शन करना है तो एनईएफटी, 2 लाख या उससे ज्यादा का ट्रांजैक्शन करना है तो आप आरटीजीएस भी कर सकते हो। आरटीजीएस में एनईएफटी से क्या फर्क है? तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन ग्रॉस सेटलमेंट पे होता है। अभी आपने 2 लाख का ट्रांजैक्शन किया, अभी के अभी वो पैसा आपके अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। कोई वो वेटिंग पीरियड की 4 बजे तक रुकना है, नेक्स्ट दिन 11 बजे तक रुकना है, ऐसा कोई भी वेटिंग पीरियड यहाँ पे नहीं होता। तुरंत पैसा ट्रांसफर होता है, बट इसकी एक मिनिमम लिमिट है 2 लाख, तो 2 लाख या उससे ज्यादा का ट्रांजैक्शन करना है तभी आप यहाँ पे आरटीजीएस करते हो। और इसका पूरा कंट्रोल आपकी central bank, that is Reserve Bank of India के हाथ में है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, that is ATM, या तो इसको ऑटोमेटेड टेलर मशीन भी कहते हैं। अब एटीएम मशीन तो बेटा यहाँ पे सबको पता है, बट इसका फुल फॉर्म हमें नहीं पता होता और इसीलिए एग्जाम में पूछा जाता है। तो एटीएम का फुल फॉर्म बिल्कुल यहाँ पे याद रखिएगा। एटीएम की अगर बात करें तो देखिए ऑटोमेटेड टेलर मशीन, टेलर कौन होता है? कोई भी ऐसा व्यक्ति जो डिपॉजिट एक्सेप्ट करे और पेमेंट करे उसको कहते हैं टेलर। तो मुझे, मेरे पास पैसे हैं, मुझे बैंक में डिपॉजिट करना है, मैंने पैसा दिया, उसने मेरे खाते में डाल दिया। मेरे खाते से मुझे पैसा विड्रॉ करना है, मैं गई, मैंने बोला विड्रॉ करना है, स्लिप भरा दिया, उसने मेरे खाते से पैसे निकाल के दिया। ऐसे व्यक्ति को कहते हैं टेलर। अभी यही टेलर अगर एक मशीन बन गई, एक मशीन है जहाँ पे आप जाते हो, मशीन को बोलते हो देखिए मेरा खाता है, इसमें से पैसे दे, वो आपको देता है। आप बोलते हो देखिए मेरा खाता है, इसमें पैसे भर, वो भरता है। तो अगर यही काम एक मशीन करे और वो भी 24/7, 24 hours 7 days a week. अभी बैंक में जाओगे तो 24 घंटा थोड़ी कोई बैठा होगा, बट एटीएम मशीन में आधी रात को भी जाओगे और बोलोगे पैसा देना खाते में से, तो वो देगा, अगर रहेगा तो ऑब्वियसली, ठीक है, तो वो देगा। तो यही काम अगर एक मशीन करे तो इसी को कहते हैं एटीएम, ऑटोमेटेड टेलर मशीन, जो 24 hours 7 days a week आपको ये सर्विस देता है। याद रखना एटीएम मशीन से आप विड्रॉवल्स भी कर सकते हो, आप यहाँ पे डिपॉजिट भी कर सकते हो। और जनरली इसके लिए आपको एक प्लास्टिक कार्ड, जिसको आप ATM card भी कहते हो, ये बैंक से आपको मिलता है। ये कार्ड में अगेन एक गोल्डन चिप है, एंटर करना है, मशीन ये चिप को रीड करके आपका डिटेल्स देख के आपके अकाउंट में जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपके अकाउंट से अगर आपको पैसा विड्रॉ करना है तो अमाउंट एंटर करो, आपका जो आइडेंटिफिकेशन पिन है, अगेन ये 4 डिजिट पिन है, किसी को बताना नहीं होता, ये पिन आप एंटर करो, मशीन वेरीफाई करेगा, अगर पिन सही है तो वो आपके अकाउंट से पैसा माइनस करके in the form of cash वो आपको देगा। सिमिलरली आप यहाँ पे पैसा भी डिपॉजिट कर सकते हो, बट याद रखना ये 4 डिजिट ही आपका आइडेंटिफिकेशन होता है कि भाई ये आप ही हो जो आपके अकाउंट से ट्रांजैक्शन कर रहे हो। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे, जो कि है that is E cash, या तो इसको डिजिटल कैश भी कहते हैं, जो आजकल आप सभी लोग यूज करते हो। अब ये तो मुझे नहीं पता मुझे बच्चों को सिखाना चाहिए कि बच्चों को मुझे सिखाना चाहिए, बट ई कैश की बात करें तो एक नया कंसेप्ट है जहाँ पे यहाँ पे इंटरनेट के द्वारा एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके आप यहाँ पे एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांजैक्शन कर सकते हो। जैसे UPI है, पेटीएम है, BHIM है, तो इनके द्वारा, इन सॉफ्टवेयर के द्वारा आप एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकते हो, पेमेंट्स यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है, तो e cash, digital cash, digital wallets इसी को कहते हैं। ये different types of banking systems है, या आप कह सकते हो बैंकिंग सर्विसेज है जो ई बैंकिंग में आई है, जिसको हम इंटरनेट के द्वारा यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पे, जो कि है आपका इंश्योरेंस। तो एक तो वेरी इंपॉर्टेंट सर्विस जो हर एक Business यूज करता है वो है बैंकिंग, बट क्या एक ही सर्विस है जो Business यूज करता है? गलत। सेकेंड इंपॉर्टेंट सर्विस जो यहाँ पे Business यूज करता है उसको कहते हैं इंश्योरेंस। अब यहाँ पे बेटा मैं इंश्योरेंस की बात करूँ तो एक चीज हमेशा याद रखना, कोई भी Business है तो हर एक Business में अनसर्टेनिटीज या तो रिस्क ऑफ अनसर्टेनिटी, कभी भी कुछ भी हो सकता है। अभी जैसे आपके गोडाउन में शॉर्ट सर्किट होके आग लग गई, आपके गुड्स करोड़ों के डैमेज हो गए, या अचानक से बहुत बारिश आई और फ्लड हो गया, पानी भर गया, गुड्स डैमेज हो गए, अचानक से अर्थक्वेक आया, बिल्डिंग गिर गई। तो हर एक Business में बेटा कोई ना कोई अनसर्टेनिटी रिस्क रहता है, और ये आपको बोल के नहीं आएगा, ऐसा नहीं है कि आप उसको प्रेडिक्ट कर सकते हो, रोक सकते हो, नहीं कर सकते। तो ऐसे टाइम पे आप क्या करते हो, अपने रिस्क को यहाँ पे प्रोटेक्ट करने के लिए आप उसको इंश्योर करते हो कि भाई नुकसान तो कभी भी हो सकता है, नुकसान को रोक नहीं सकते, बट इंश्योरेंस लेके ये तो इंश्योर कर सकते हो कि भाई नुकसान हुआ तो भी भरपाई मिल जाएगी। सिंपल सी बात। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, अपने आप को रिस्क से प्रोटेक्ट करने के लिए इंश्योरेंस करते हैं। तो इंश्योरेंस एक ऐसा एग्रीमेंट है जिसमें दो जन होते हैं, इंश्योरर, इंश्योर्ड।
ठीक है। ये एग्रीमेंट में सारे टर्म्स एंड कंडीशन सब कुछ मेंशन होता है, जिसको कहते हैं पॉलिसी। एक काम करते हैं, एक एक करके टर्म को समझ ही लेते हैं, चलो ठीक है, वरना कंफ्यूजन भाई पूरे चैप्टर में रहना है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं, थोड़ा सा इसको हम समझ लेते हैं, ठीक है, ओके। अब इंश्योरेंस की बात करें तो इंश्योरेंस में जनरली 4 इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको समझनी है। कौन सी 4? तो सबसे पहले कौन होता है इंश्योरर एंड कौन होता है इंश्योर्ड, ठीक है। अब यहां पे इंश्योरर की बात करूं, ऐसी company, any company that provides risk cover is known as the insurer. अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ कि भाई मेरे को एक रिस्क है, मैं कभी भी बीमार पड़ सकती हूँ और यार हॉस्पिटल के खर्चे इतने ज़्यादा है, तब अगर पैसे नहीं होंगे तो क्या करूँगी, इलाज कैसे करवाऊंगी, रिस्क है। तो मैं कंपनी के पास जाती हूँ, मैं बोलती हूँ आपके पास मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी है ना, मेरे को लेने का है भाई, ठीक है। कंपनी बोलती है चलो ठीक है, हम आपको मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी से ये कवर देते हैं कि अगर आप बीमार पड़े, हॉस्पिटलाइज हुए, बहुत खर्चा आएगा तो हम उसकी भरपाई करेंगे। हर कंपनी जो आपको रिस्क कवर करती है, आपके रिस्क को कवर करके देती है, आपको इंश्योर करती है, उसको कहते हैं इंश्योरर। बेसिकली जिस कंपनी की पॉलिसी है उसको कहते हैं इंश्योरर। तो अब इंश्योर्ड कौन? Any person or business who receives risk cover. ये जो व्यक्ति या जो business अपने रिस्क को कवर करके लेता है ना, जैसे मैंने इंश्योरेंस खरीदा तो मैं इंश्योर्ड, अगर business ने रिस्क कवर लिया तो वो कौन हो गया? Business insured. जो व्यक्ति, जो business अपने रिस्क को कवर करके लेता है, जो इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदता है, उसको कहते हैं इंश्योर्ड। अब ये सारी चीजें, मतलब फॉर एग्जांपल मैं आपको रिस्क है कवर दे रहा हूं, मैं आपको यहाँ पे अगर लॉस हो गया तो पैसे की भरपाई करके दे रहा हूँ, ये सारी चीजें मेंशन्ड होगी ना, उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस, कब देंगे, कितना मिलेगा, क्या प्रोसेस होगा, कितना पेमेंट, सब कुछ मेंशन्ड होगा ना। तो ये सारी चीजें जो मेंशन्ड होती है उसको कहते हैं पॉलिसी। बेटा पॉलिसी बेसिकली क्या है? A written contract और agreement between the insurer and insured. तो इसी को बेटा क्या कहते हैं, इसी को पॉलिसी कहते हैं। इंश्योरेंस के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस, कितना प्रीमियम होगा, कितना सर्विस का पैसा देना होगा, कब ये रिस्क का कवर मिलेगा, कितने टाइम तक मिलेगा, ये सारी जो चीजें होती है इस पॉलिसी में लिखित होती है, जिसको दोनों व्यक्ति साइन करके ये मानते हैं। वरना कल उठ के बोला आप कौन, हमने तो कभी ऐसे इंश्योरेंस दिया ही नहीं था आपको, ये नहीं चलता। ये एक प्रूफ है, इसमें सारी चीजें in writing in detail mentioned होती है। Last and the most important चीज बेटा, इंश्योरेंस एक सर्विस है, तो कोई भी सर्विस क्या आपको कभी फ्री मिलती है क्या? नहीं। वो आपका रिस्क कवर करके दे रहा है, वो आपको सर्विस दे रहे हैं, तो आपको उसके लिए पैसा देना पड़ेगा। तो the amount paid for the service, इसको क्या बोलते हैं बेटा? तो इसको बोलते हैं प्रीमियम। अब ये जो प्रीमियम है, इसका जो भी अमाउंट है, आप इसको क्वार्टरली, ठीक है, हाफ ईयरली या तो ईयरली पे कर सकते हो। ये पहले से मेंशन्ड होता है कि भाई पूरे साल भर का पैसा एक साथ देना है, हर 4 महीने देना है, हर 3 महीने देना है, हर 6 महीने देना है, एंड सो ऑन। बट ये प्रीमियम तो पे करना है, सर्विस ले रहे हो तो उसका पैसा तो देना है। इसका आप चाहे तो एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। तो मेनली इंश्योरेंस की अगर बात करें तो इंश्योरेंस में ये कुछ टर्म्स है जो बार बार रिपीट होते हैं और इसीलिए आपको पता होना जरूरी है कि इंश्योरर कौन है, इंश्योर्ड कौन है, पॉलिसी क्या होती है एंड प्रीमियम यहाँ पे क्या होता है। तो पॉलिसी क्या है? एक रिटर्न डॉक्यूमेंट जिसमें सारी चीजें in writing, terms and condition, सारी चीजें अबाउट the policy mentioned होती है। उसके अलावा ऐसा व्यक्ति जिसको यहाँ पे रिस्क कवर मिलता है उसको क्या कहते हैं? इंश्योर्ड कहते हैं, ठीक है। उसको क्या कहते हैं बेटा? इंश्योर्ड कहते हैं। जो कंपनी इस रिस्क को कवर करके देती है उसको यहाँ पे इंश्योरर कहते हैं। इस सर्विस का जो भी आपको पैसा पे करना पड़ता है, जो सर्विस चार्जेस पे करना पड़ता है, इसको प्रीमियम कहते हैं। चलिए ठीक है, फिर इंश्योरेंस का थोड़ा सा आगे डिटेल यहाँ पे करेंगे। फंक्शंस ऑफ इंश्योरेंस। इंश्योरेंस क्यों चाहिए भाई, क्यों? देखिए अगर इंश्योरेंस की बात करें तो सबसे पहला काम इंश्योरेंस का होता है कि जो बहुत सारी अनसर्टेनिटीज है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, कभी भी आग लग सकती है, कभी भी बाढ़ आ सकती है और मुझे नुकसान हो सकता है, इस रिस्क से, इस अनसर्टेनिटी से वो आपको प्रोटेक्ट करे, आपको एक सर्टेनिटी दे कि भाई टेंशन ना ले, तेरा अगर नुकसान हुआ भी ना तो उसकी भरपाई हम कर देंगे। 10 लाख का नुकसान हुआ, 10 लाख इंश्योरेंस करा ले, 10 लाख हम दे देंगे, तेरा नुकसान फिटूस, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो वो आपको प्रोटेक्शन देता है अगेंस्ट रिस्क। ठीक है, देखिए हर रिस्क को बेटा आप रोक नहीं सकते। अब अर्थक्वेक को बोलोगे अरे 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 रोक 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 मेरे तक मत आए, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, हर रिस्क को आप यहाँ पे रोक नहीं सकते, लेकिन इंश्योरेंस करवा के इस रिस्क से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो। अब किसी का जीना, किसी का मरण, किसी की डेथ फिक्स नहीं हो सकती, तो आप अपने आप को यहाँ पे डेथ फ्री नहीं बना सकते, ये कभी आपको कुछ नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है। तो हम क्या करते हैं, हम लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं कि मान के चलो ऐसे अनहोनी घटना घट भी गई तो हमारे पीछे हमारा परिवार को कोई दिक्कत ना आए। तो लाइफ इंश्योरेंसेस है, मेडिकल इंश्योरेंस है, फायर इंश्योरेंस, मराइन, बहुत सारे इंश्योरेंसेस होते हैं जो आपको डिफरेंट रिस्क से, अनसर्टेनिटीज से प्रोटेक्ट करते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है, तो रिस्क शेयरिंग। अब देखिए रिस्क शेयरिंग की अगर बात करें तो इन this case, अब एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ। इंश्योरेंस जनरली एक अजम्पशन होता है कि एक ही कंपनी का ले सकते हो, ऐसा नहीं है। मान के चले कि मेरी एक प्रॉपर्टी है जिसकी कीमत है 50 लाख रुपए, तो मैंने उस प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस करवाया, लेकिन एक कंपनी से 25 लाख का करवाया, दूसरे कंपनी से भी 25 लाख का करवाया। अब वो प्रॉपर्टी पे आग लग गई, आग लग गई तो मेरे को 20 लाख का नुकसान हो गया। ठीक है, तो मैंने दोनों से आधा आधा इंश्योरेंस करवाया था, तो 20 लाख में से 10 लाख एक कंपनी से लूंगी, 10 लाख दूसरे कंपनी से लूंगी। तो आप मल्टीपल इंश्योरेंसेस करवा के रिस्क शेयरिंग भी यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो असिस्टेंट कैपिटल फॉर्मेशन। अब देखिए आप इंश्योरेंस कंपनीज को प्रीमियम देते हो तो उनको पैसा आता है, इस पैसे का वो क्या करेगी? अब वो आपको रिस्क कवर देती है, कभी आपका नुकसान हो गया तो भरपाई करके देती है, लेकिन उनके पास पैसा कहाँ से आता है, उनकी कमाई क्या? तो इंश्योरेंस कंपनी को जो भी पैसा in the form of premium आता है, उन सारे पैसे को, सारे अमाउंट को वो अलग अलग जगहों पे इन्वेस्टमेंट करके पैसा अर्न करती है। समझ में आ रहे हो? तो एक तरीके से कैपिटल फॉर्मेशन होता है, उन्हीं पैसों का डिफरेंट जगहों पे इन्वेस्टमेंट्स होता है। ठीक है, चलिए अब आते हैं to the very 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 important question of the chapter, जिसको करे बिना कभी भी एग्जाम में जाना नहीं। ठीक है, जो है आपका प्रिंसिपल्स ऑफ इंश्योरेंस। अब देखिए प्रिंसिपल्स ऑफ इंश्योरेंस की बात करूं तो कोई भी अगर इंश्योरेंस पॉलिसी आप लेते हो या कोई भी अगर इंश्योरेंस है तो इसमें कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स है जो हमेशा होने चाहिए। अब पहला प्रिंसिपल क्या कहता है, the principle of utmost good faith. देखिए इंश्योरेंस है ना, कहीं ना कहीं भरोसे पे होता है। ठीक है, तो अब फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक बेसिक एग्जाम्पल देती हूँ कि मान के चलिए कि आप अपना मेडिकल इंश्योरेंस करवा रहे हो, तो मेडिकल इंश्योरेंस करवाते वक्त जो इंश्योरेंस कंपनी है वो आपको एक फॉर्म देगी और आपकी कुछ डिटेल्स उसमें पूछेगी, जैसे आपकी एज क्या है, क्या आपको पहले से कोई बीमारी है क्या, क्या आपकी कोई दवाइयाँ चालू है क्या, क्या आपको हाई बीपी है क्या, क्या आपको डायबिटीज, ऐसे बहुत सारी इंफॉर्मेशन पूछेगी।
अब principle of utmost good faith क्या कहता है कि एज एन इंश्योर्ड या एज अ व्यक्ति जो पॉलिसी ले रहा है, आपको जो भी इंफॉर्मेशन पूछी जाए आपको उसको सही मेंशन करके सच सच बताना है। कल उठ के मान के चलो कि आपने ऐसा नहीं किया, आपने बोला चल चल मैं सत्यवादी हरिश्चंद्र थोड़ी है, ठीक है, आपने इंश्योरेंस कंपनी को नहीं बताया कि आपको पहले से दिल की बीमारी है। क्यों? क्योंकि प्रीमियम ज़्यादा बढ़ जाएगा, फिर मैं क्यों इतना पैसा दूं, मेरे को बताने का ही नहीं है, छुपाऊंगा मैं, ठीक है, आपने नहीं बताया, ठीक है। अचानक से उस व्यक्ति को हार्ट अटैक आ गया, हॉस्पिटल में एडमिट हो गया। अब हॉस्पिटल में एडमिट हुआ तो इंश्योरेंस कंपनी को बोला देख भाई हॉस्पिटल जा रहा हूँ, बिल बनेगा पे कर देना, ठीक है। उसने बोला हमको सारा रिपोर्ट विपोर्ट डॉक्यूमेंट्स भेज दो। अब रिपोर्ट्स में डॉक्टर ने मेंशन कर दिया कि हार्ट अटैक सेकेंड टाइम आया, पहले ये साल में आया था, ये ये दवाइयाँ चालू थी, ये ये मैंने डोज बढ़ा के दिया। हमने आपको पूछा था, आप तो बोला ऐसा मेरे को हार्ट का तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, झूठ बोला ना, आपको क्लेम मिलेगा और आपकी पॉलिसी भी कैंसल हो जाएगी। सो देखिए, principle of utmost good faith दोनों के लिए एप्लीकेबल है। आप इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो तो एज एन इंश्योर्ड आपको हर चीज़ें क्लियरली सच मेंशन करनी होती है जो भी आपसे पूछी गई, और इंश्योरेंस कंपनी को भी उस इंश्योरेंस पॉलिसी के जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस है वो क्लियरली मेंशन करने होते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम एग्जेम्प्ट करते हैं कि भाई इसकी भरपाई हम नहीं करेंगे, या यही यही हॉस्पिटल्स में आपको जाना है, ऐसे कुछ भी अगर टर्म्स एंड कंडीशंस है ना पॉलिसी के, तो उसको छुपाना नहीं है, वो पॉलिसी में क्लियरली मेंशन्ड होना चाहिए। जो व्यक्ति इंश्योरेंस ले रहा है उसको पता होना चाहिए। तो यही होता है principle of utmost good faith, कि दोनों पार्टीज को सारी इंफॉर्मेशन क्लियरली पॉलिसी डॉक्यूमेंट में मेंशन करनी चाहिए, सच बताना चाहिए और सारी इंफॉर्मेशन एक दूसरे की होनी चाहिए। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट प्रिंसिपल पे, जो कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। देखिए, प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट मतलब क्या कि आप कोई भी चीज का इंश्योरेंस नहीं ले सकते हो। जिस चीज के फायदे में आपका फायदा और नुकसान में आपका नुकसान है ना, तो इंश्योरेंस ले सकते हो। एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ। मान के चलिए कि आपकी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी में आपके मान के चलो ये गोडाउन है, ठीक है, गोडाउन में गुड्स आपने स्टोर की है। अब वो गोडाउन में अगर आग लग गई, पानी भर गया, गुड्स को नुकसान हुआ तो आपका नुकसान है, नुकसान है, तो उस चीज का इंश्योरेंस आप ले सकते हो। अब आपके बाजू वाला है, बाजू वाले का एक business है, उसका एक गोडाउन है, तो उसके गोडाउन का इंश्योरेंस आप क्यों ले सकते हो? उसको गुड्स का कुछ नुकसान हुआ, उसके गुड्स में आग लग गई, तो क्या आपका नुकसान है क्या उसमें? है क्या? नहीं ना।
तो प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट क्या कहता है कि आप अगर कोई भी चीज का इंश्योरेंस ले रहे हो, चाहे वो फायर इंश्योरेंस है, मराइन इंश्योरेंस हो या इवन लाइफ इंश्योरेंस हो, तो उस व्यक्ति या उस चीज के फायदे नुकसान में आपका भी फायदा नुकसान होना चाहिए। याद रखना, आप अपने बच्चे का मेडिकल इंश्योरेंस ले सकते हो कि भाई अगर बच्चा बीमार हुआ तो मुझे ही पैसा पे करना है, समझ रहे हो? बट जिसको आप जानते ही नहीं उसके बच्चे का मेडिकल इंश्योरेंस आप क्यों लोगे? उसका बच्चा है तो वो पे करेगा, आप तो नहीं करोगे ना मेडिकल बिल पे। उसका इंश्योरेंस ले सकते हो क्या? नहीं। सिंपल साधारण भाषा में वही व्यक्ति या चीज का इंश्योरेंस ले सकते हो जिसके नुकसान में आपका नुकसान हो, सिंपल भाषा में। ठीक है, इसको कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। ठीक है, then आता है प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी। ये प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी का मतलब क्या कि इंश्योरेंस कंपनी का ये नहीं होता है कि वो आपको प्रॉफिट करा के दे। एक एग्जाम्पल देते हैं, ठीक है, मान के चलिए कि आपने आपका गुड्स का इंश्योरेंस कराया, आपने आपके गुड्स का इंश्योरेंस कराया, ठीक है, इंश्योरेंस पॉलिसी कितने की ली? तो 20 लाख रुपीस की ली, राइट। अब ये गुड्स को जहां पे आपने रखा था गोडाउन में, इस गोडाउन में लग गई आग, आग लग गई तो गुड्स को डैमेज हो गया। अब आग लगेगी तो भाई गुड्स तो जलेंगे ना, तो गुड्स को हो गया डैमेज। अब जब हिसाब किताब लगाया तो 20 लाख के गुड्स से उसमें से करीबन 2 लाख के गुड्स जो है वो डैमेज हो गया, तो आपको 2 लाख का नुकसान हो गया। तो आप इंश्योरेंस कंपनी के पास जाओगे, बोलोगे देख तूने बोला था नुकसान होएगा तो 20 लाख मैं दे सकता है, तो 20 लाख दे। अरे आपके पास पहले 20 लाख का गुड्स थे, ठीक है, जिसमें से 2 लाख के गुड्स का आपको यहाँ पे लॉस हो गया, तो अभी आपके पास कितना है? 18 लाख है। तो इंश्योरेंस कंपनी का काम है आपको ओरिजिनल पोजीशन पे पहुंचाना। 18 लाख का है, ओरिजिनली कितना था? 20 लाख, तो प्लस 2 लाख का वो आपको भरपाई करके वापस back to the original position पहुंचाएगी। 20 लाख दे दिया तो अभी तो भाई तुम्हारा 32 लाख का गुड हो जाएगा ना, फिर ऐसा कैसे चलेगा? 32 भी नहीं 38 हो जाएगा। अरे बाबा रे, ऐसा नहीं होता है। देखिए इंश्योरेंस का काम प्रॉफिट नहीं होता, आपके लॉस की भरपाई का होता है। तो जितना लॉस होगा उतने की भरपाई होगी, और वो भी पॉलिसी अमाउंट से ज्यादा लॉस हुआ तो नहीं देगा। अब 40 लाख का तुम्हारा नुकसान हो गया, 20 लाख का पॉलिसी है तो वो तुमको ज्यादा से ज्यादा 20 लाख देगा, बट हमेशा 20 लाख देगा नहीं। प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी एक ही चीज कहता है कि जिस व्यक्ति को नुकसान हुआ है उसको आपको यहाँ पे ओरिजिनल पोजीशन पे, लॉस के पहले जो पोजीशन थी उसके ऊपर पहुंचाना है, उससे ज्यादा नहीं।
और इसीलिए प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी याद रखना जिंदगी भर, principle of indemnity does not apply to life insurance. अरे मेरे दोस्त, किसी ने लाइफ इंश्योरेंस अगर कराया है, उस व्यक्ति को कुछ हो गया, उसके परिवार को तुमने पैसा दे दिया, तो क्या वो पैसा उस व्यक्ति की जगह ले सकता है? क्या आप उस परिवार को वो व्यक्ति वापस लाके दे सकते हो? नहीं ना। तो इसीलिए प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस पे एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि लाइफ इंश्योरेंस व्यक्ति को अगर आप खो रहे हो, वो व्यक्ति को आप वापस नहीं ला सकते। गुड्स की भरपाई, फर्नीचर की भरपाई कर सकते हो, इंसान की नहीं कर सकते। ठीक है, पैसा देके इंसान की भरपाई तो बेटा नहीं हो सकती है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जिसको कहते हैं प्रॉक्सीमेट कॉज। प्रॉक्सीमेट कॉज का मतलब क्या? आपने जिस चीज की पॉलिसी ली है या जिस रिस्क का कवर किया है, अगर उस कारण से नुकसान हुआ तो ही भरपाई मिलेगी। एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ। मान के चलिए कि मैंने यहाँ पे मेरे फैक्ट्री का फायर इंश्योरेंस कराया कि भाई अगर मेरी फैक्ट्री में कभी भी आग लग गई तो आग लगने के कारण नुकसान हुआ तो मुझे यहाँ पे ये नुकसान का कवर चाहिए, प्रोटेक्शन चाहिए, भरपाई करके मिलना चाहिए। एक दिन ऐसे हुआ कि बहुत ज़्यादा बारिश आई, बारिश के कारण पूरे फैक्ट्री में पानी भर गया। अब पानी भर गया तो मशीन खराब हो गए, गुड्स डैमेज हो गए। तो मैं कंपनी के पास गई, मैंने बोला देख मेरी मशीन खराब हो गई, गुड्स खराब हो गए, भरपाई दे। किससे खराब हुए? तो यहाँ पे ये खराब हुआ फ्लड से, ठीक है, बेसिकली वाटर से। मैंने इंश्योरेंस किसका लिया था? फायर का। तो क्या वो कंपनी मुझे कंपेंसेट करेगी? क्या वो कंपनी मुझे पैसा देगी? नहीं। अगर फायर इंश्योरेंस लिया तो फायर से नुकसान हुआ तो ही भरपाई मिलेगा। अगर मराइन इंश्योरेंस लिया तो पानी से नुकसान हुआ तो ही मिलेगा। अगर थेफ्ट इंश्योरेंस लिया तो चोरी के कारण नुकसान हुआ तो ही पैसा मिलेगा। इसको कहते हैं the principle of proximate cause. यहाँ पे जो भी कॉज होता है, ठीक है, याद रखना, वो उस पॉलिसी में कवर होना चाहिए, वो उस पॉलिसी में कवर होना चाहिए। अब इसका एक और एक आपको एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है। मान के चलिए कि मैंने मेरे घर का थेफ्ट इंश्योरेंस कराया कि भाई मेरे घर में कभी चोर आ गए, घुस गए, चोर ने चोरी कर ली तो उसकी मुझे भरपाई चाहिए, चलो ठीक है। अब एक दिन ऐसे हुआ कि मेरे घर में आग लग गई, मेरे घर में आग लग गई किचन में। अब आग लग गई तो आग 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 बोल के सब भाग गए घर से, ठीक है, सब भाग कर नीचे चले गए। अब छोटी सी आग थी तो किसी ने मौके पे चौका मारा, ठीक है, घर पे गया और उसने वहां पे चोरी कर ली।
मैं गई चोरी चोरी चोरी, पैसा दो। अरे पहले आग लगी कि पहले चोरी हुई? आग के कारण चोरी हुई, क्या चोरी के कारण आग लगी? ना, मुझे क्लेम नहीं मिलेगा। देखिए फर्स्ट कॉज हमेशा इंपॉर्टेंट होता है, फर्स्ट कॉज याद रखना। फायर इंश्योरेंस आपने कराया है, ठीक है, किसी व्यक्ति ने चोरी की, चोरी करने के बाद घर पे आग लगा के चला गया, तो क्या आपको फायर इंश्योरेंस से भरपाई मिलेगी? नहीं, क्योंकि एक्चुअल में वो थेफ्ट का था, थेफ्ट के कारण, चोरी के कारण आपको नुकसान हुआ, चोर ने आग लगाया, आग लगी नहीं थी, लगाई गई थी। याद रखना फायर इंश्योरेंस नहीं मिलेगा। ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, इसमें कॉज ऑफ लॉस बहुत इंपॉर्टेंट है और वो कॉज कवर्ड होना चाहिए इंश्योरेंस में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना बेटा, याद रखना, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जिसको कहते हैं the principle of subrogation. इसका एक बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देती हूँ क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, तो एग्जाम्पल सुनो समझ जाओगे। प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन क्या कहता है कि अगर मैंने आपके नुकसान की भरपाई कर दी फिर वो चीज मेरी हो गई। एग्जाम्पल लेते हैं, चलो मान के चलो मैंने मेरे गाड़ी का ना इंश्योरेंस करवाया है, मैंने मेरे गाड़ी का इंश्योरेंस करवाया, लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी गाड़ी चोरी हो गई। चोरी हो गई तो पहले किधर जाने का? Police station. Police station में गई, मैंने गाड़ी की सारी डिटेल्स दी, फोटो, नंबर, कलर सब कुछ दिया, कब चोरी हो गई, कब लास्ट देखे थी, सब कुछ मैंने दिया। 1 महीना, 2 महीना, 4 महीना, 6 महीना गाड़ी मिली ही नहीं। अब नहीं मिली तो मैंने इंश्योरेंस कंपनी को बोला कि देखो मेरी गाड़ी का इंश्योरेंस था, गुम हो गई, FIR भी कराया, गाड़ी मिली नहीं। तो इंश्योरेंस कंपनी ने मुझे वो गाड़ी की भरपाई कर दी, मतलब उसका पैसा दे दिया। अब 10 दिन बाद पुलिस स्टेशन से फोन आया, ट्रिंग ट्रिंग, आपने गाड़ी का मिसिंग का कंप्लेंट रखा था ना, चोरी हो गई थी ना आपकी गाड़ी, गाड़ी ऐसी एक मिली है, देखो तो जरा आपकी है तो। मैं गई भाग भाग के पुलिस स्टेशन, मेरी गाड़ी थी, ठीक है, तो वो गाड़ी भी मेरी। भाई वो गाड़ी का पैसा तुम इंश्योरेंस कंपनी से ले चुके ना, तो गाड़ी की भरपाई हो गई ना, तो गाड़ी भी आपकी कैसे हुई? तो अब वो गाड़ी किसकी? इंश्योरेंस कंपनी की। अरे वो चीज का आपको पैसा मिल गया तो पैसा भी लो और वो चीज भी ले लो, ऐसा नहीं चलता, ऐसा नहीं चलता, ठीक है। यही कहता है प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन कि ऐसी कोई भी इंश्योर्ड प्रॉपर्टी है, अगर उसका लॉस और डैमेज के आपको भरपाई मिल गई तो वो प्रॉपर्टी फिर इंश्योरेंस कंपनी पास ऑन हो जाती है। अब वो गाड़ी की जो भी कीमत हो, जितना भी डैमेज किया हो, जितना भी पैसा है, वो इंश्योरेंस कंपनी देखेगी। गाड़ी की ओनरशिप अब आपकी नहीं है क्योंकि आपको उसका कंपेंसेशन, उसकी भरपाई मिल गई है।
ठीक है, चलिए यहाँ पे आगे जाते हैं नेक्स्ट प्रिंसिपल जो है प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन। सबसे पहले चीज, प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन तब एप्लीकेबल होता है जब आप यहाँ पे मल्टीपल इंश्योरेंसेस लेते हो, ये तभी एप्लीकेबल होता है। ठीक है, अब प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन बेसिकली क्या कहता है कि अगर आपने एक चीज के दो जनों से इंश्योरेंसेस लिया है, एक बेसिक सा एग्जांपल देती हूँ, मान के चलिए कि यहाँ पे आपकी एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी की वैल्यू है 1,50,000 रुपीस। तो आपने यहाँ पे कंपनी ए से 1 लाख का इंश्योरेंस लिया है और कंपनी बी से आपने यहाँ पे 50,000 रुपीस का इंश्योरेंस लिया। ठीक है, मतलब 1.5 लाख का आपका प्रॉपर्टी था तो 1.5 लाख में से 1 लाख का इंश्योरेंस कंपनी ए से लिया, 50,000 का इंश्योरेंस कंपनी बी से लिया। अब यहाँ पे ये प्रॉपर्टी में 75,000 का लॉस हो गया, तो 75,000 कौन भरेगा? कंपनी ए भरेगी या कंपनी बी भरेगी? दोनों। दोनों आधा आधा भरेगी क्या? नहीं, जितने प्रपोर्शन में आपने यहाँ पे इंश्योरेंस लिया है उतने प्रपोर्शन में कंट्रीब्यूशन टू लॉस होगा। और उसके लिए एक सिंपल सा यहाँ पे फॉर्मूला है, सम अश्योर्ड, जैसे ए के साथ 1 लाख है तो 1 लाख इंटू एक्चुअल लॉस, 75,000 का लॉस हो गया है, into total sum, total sum कितना है 1,50,000 रुपीस। तो बेसिकली यहाँ पे जो कंपनी ए है वो इस लॉस का 50,000 रुपए देगी और कंपनी बी जो है वो इस लॉस का आपको 25,000 रुपीस देगी। सिंपल सी बात है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे जो कि है the principle of mitigation. ये प्रिंसिपल ऑफ मिटिगेशन आपको सिर्फ एक सिंपल चीज कहता है कि अगर आपने कोई भी चीज का इंश्योरेंस किया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज को नुकसान हो रहा है तो होने दो, आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कि नुकसान आप मिनिमाइज कर सको। अगर फैक्ट्री का आपने फायर इंश्योरेंस लिया है, आग लग गई तो आपको आग बुझाने की, आग से नुकसान कम से कम हो, ये हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि लॉस और डैमेज मिनिमम हो। ऐसा नहीं कि इंश्योरेंस लिया है तो चल होने देना, अपना किधर नुकसान है, अपने को पैसा मिल जाएगा, ऐसा नहीं होना है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं। अब टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस की अगर बात करें तो बेटा बेसिकली आपके सिलेबस में 3 टाइप्स ऑफ इंश्योरेंसेस है जो आपको पढ़ना है। वैसे तो बहुत टाइप के होते हैं पर अपने सिलेबस में 3 है, life insurance, fire insurance and marine insurance. अब कोई भी व्यक्ति है अगर वो लाइफ इंश्योरेंस कराता है तो क्यों कराता है? देखिए हर एक इंसान को दो डर होते हैं, एक समय से पहले अगर डेथ हो गई तो मेरे परिवार का क्या। अब देखिए बहुत लोग होते हैं जिनकी इनकम पे घर चलता है, अब उस इंसान को कुछ हो गया तो उसके परिवार को कौन संभालेगा, घर कौन चलाएगा, बच्चों की परवरिश का क्या, घर खर्च कैसे चलेगा।
दूसरा रिस्क हमेशा ये होता है बहुत लेट डेथ होना। अब देखिए डेथ तो आपके हाथ में है नहीं, तो एक उम्र तक आप काम करोगे, आपकी इनकम होगी, पैसों से घर चलेगा, बट कितने साल तक काम करोगे, एक रिटायरमेंट एज होगी, कभी तो थकोगे, लेकिन क्या खर्चे बंद होंगे? नहीं। तो मान के चलो आप रिटायर हो गए, अभी आपकी इनकम बंद हो गई, लेकिन आपके खर्चे तो है। तो इसके लिए भी लोग लाइफ इंश्योरेंस कराते हैं। एक समय तक आप प्रीमियम पे कर रहे हो, रिटायरमेंट पे आपको पेंशन मिलता है, एक पर्टिकुलर अमाउंट है मंथली आपको मिलता है, उसको यूज करके आप अपना खर्चा यहाँ पे चला सकते हो। तो लाइफ इंश्योरेंस बेटा यहाँ पे दो टाइप ऑफ रिस्क कवर करता है, एक डेथ वेरी अर्ली एंड एक डेथ टू लेट। ठीक है, दोनों रिस्क यहाँ पे कवर किया जा सकता है। तो लाइफ इंश्योरेंस में यहाँ पे आप पीरियोडिकल पेमेंट या लमसम ऐसे बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं, डिफरेंट यहाँ पे पॉलिसीज होती है, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज लाइफ इंश्योरेंस एक कंटिंजेंट इंश्योरेंस है, मतलब इसका बेनिफिट आपको पक्का मिलेगा। एग्जाम्पल, मैंने मेरे प्रॉपर्टी का एक साल का फायर इंश्योरेंस करवाया, ठीक है, एक साल में आग लगेगी नहीं लगेगी, दोनों की पॉसिबिलिटी है। आग लगी तो भरपाई मिलेगा, नहीं लगी तो प्रीमियम वेस्ट। लाइफ इंश्योरेंस में ऐसा नहीं है। देखिए डेथ या तो रिटायरमेंट सर्टन है ना, या तो इंसान की डेथ होगी या तो इंसान रिटायर होगा, दोनों में से एक तो होगा ही ना, आप अपनी उम्र को पकड़ के नहीं रख सकते, राइट। तो यहाँ पे आपको ये लाइफ इंश्योरेंस का बेनिफिट हमेशा मिलता ही है, इसका प्रीमियम कभी भी वेस्ट नहीं जाता है। इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो लाइफ इंश्योरेंस के बारे में तीन चीज हमेशा याद रखना, एक दो कारण से लाइफ इंश्योरेंस होता है, डेथ टू अर्ली और डेथ टू लेट। और लाइफ इंश्योरेंस कंटिंजेंट होता है, उसका बेनिफिट आपको मिलना ही मिलना है, क्योंकि या तो डेथ होनी ही है या तो रिटायरमेंट होना ही है, ठीक है। लाइफ इंश्योरेंस के अगर कुछ एलिमेंट्स देखें तो सबसे पहली चीज, ये एक इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट होता है which has all the valid contract, ठीक है। Life insurance contract must have all the essentials of a valid contract, मतलब इसमें जो भी details as a life insurance होनी चाहिए वो होनी ही चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ लाइफ इंश्योरेंस है वो हमेशा अटमोस्ट गुड फेथ पे होता है। अभी देखो मैंने बोल दिया कि आपको कुछ हो गया तो आपके पीछे आपके परिवार को इतना पैसा दिया जाएगा, तो भरोसे पे ही होता है, ठीक है। बाद में आप ऊपर से थोड़ी नीचे आओगे, तूने बोला था पैसा नहीं दिया ऐसा कैसा, ये ट्रस्ट बेसिस पे ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, in life insurance insured must have insurable interest in the life assured. अब देखिए लाइफ इंश्योरेंस किसका कर सकते हो, तो ऐसे व्यक्ति का जिसकी डेथ में आपको कोई ना कोई लॉस है। आप किसी और व्यक्ति का जिससे आपको कोई लेना देना नहीं है, जो आपके परिवार को चलाता नहीं है, तो उसका लाइफ इंश्योरेंस कैसा करा सकते हो? तो ऐसे तो मैं भी धीरूभाई अंबानी का लाइफ इंश्योरेंस करा देती ना, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, life insurance contract is not a contract of indemnity, जो मैंने 1000 बार आपको बोल दिया था। देखिए लाइफ और लाइफ इंश्योरेंस में इंडेमनिटी कैसे होगा? अगर किसी के परिवार के व्यक्ति की डेथ हो गई, तुम उसको पैसा दे के वो इंसान की भरपाई कर सकते हो क्या? नहीं। यहाँ पे जो लॉस है उसको आप कंपेंसेट नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है आपका फायर इंश्योरेंस। देखिए फायर इंश्योरेंस बेसिकली क्या है, तो अगर आपको कोई भी नुकसान फायर के कारण हुआ तो इसकी भरपाई मिलेगी, ओनली because of fire. याद रखना कॉज ऑफ लॉस इसमें फायर होना चाहिए। और दो शर्तें हैं फायर इंश्योरेंस के कंपेंसेशन के। क्या शर्तें हैं? सबसे पहली चीज, एक्चुअल लॉस होना चाहिए। ए आग लग गई बट नुकसान ही नहीं हुआ और बोलोगे आग लगी तो उसका पैसा दे, ऐसा कैसा? आग लगने से आपको नुकसान हुआ तो भरपाई मिलेगी ना, आपका नुकसान ही नहीं हुआ तो किस चीज की भरपाई? और दूसरी, आग आपने लगाई, प्लान करके लगवाई, ऐसा नहीं होता। मेरे गुड्स बिक नहीं रहे तो चलो आग लगा देते हैं, कंपनी से पैसा ले लेंगे, ऐसा नहीं होता है। फायर हमेशा एक्सीडेंटल, गलती से लगी होनी चाहिए। आपने लगाई, इंटेंशनल थी, आपने लगवाई तो नहीं चलता है, इसका भरपाई नहीं मिलेगा आपको, याद रखना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, कभी भी जो फायर इंश्योरेंस होता है वो ईयरली होता है, एक साल के लिए आप कर सकते हो, हर साल इसको रिन्यू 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 करा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं अब नेक्स्ट पे, जो कि है आपका मरीन इंश्योरेंस। कोई भी नुकसान जो सी पेरिल से होता है, अब देखिए हम बहुत बार जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं या सामान का जो ट्रांसपोर्टेशन करते हैं वाया शिप्स करते हैं। अब शिप्स जो है समुंदर में चलती है, अब समुंदर में कभी हाई टाइड आ गई, कभी वो टाइटैनिक वाला किस्सा हो गया, डिशो, और सारे गुड्स डैमेज हो गए, शिप डैमेज हो गया, लोगों को नुकसान हो गया। तो इन चीज़ों को इंश्योरेंस करवाने के लिए हम बेसिकली यहाँ पे क्या करते हैं, तो यहाँ पे मराइन इंश्योरेंस करते हैं। मराइन इंश्योरेंसेस को तीन डिफरेंट कैटेगरीज में क्लासिफाई किया जा सकता है। सबसे पहले आता है आपका शिप इंश्योरेंस, या तो इसी को हल इंश्योरेंस भी कहते हैं। अब hull insurance generally owner of the ship लेता है, जिसपे पूरी शिप का इंश्योरेंस किया जाता है। अब देखो बेटा, शिप जो है 5-10 रुपए 20-25 रुपए में नहीं बनती, लाखों रुपए शिप्स के पीछे खर्च हो सकते हैं। तो ऐसे केस में ये शिप्स को जब हम इंश्योर करवाते हैं तो शिप्स का फर्नीचर, शिप के टूल्स, शिप के फिक्सचर्स, शिप का सबका इंश्योरेंस होता है। तो मान के चलिए कि ड्यूरिंग वोएज, मतलब शिप जब समुंदर में चल रही है तभी कोई भी कारण से शिप को नुकसान हो गया, शिप टूट गई या उसके फर्नीचर या मशीन्स खराब हो गए, तो ये इंश्योरेंस से आपको भरपाई मिलेगी। सेकेंड ऑफ इंश्योरेंस यहाँ पे होता है कार्गो इंश्योरेंस। कार्गो मतलब गुड्स, तो शिप पे जो भी गुड्स जा रहे हैं या शिप पे जो लोग रहते हैं, क्रू मेंबर्स जिनको कहते हैं, ये शिप के ऊपर जो लोग रहते हैं उनका भी तो सामान होता है। तो शिप के ऊपर गुड्स या मेंबर्स का जो सामान है उसका इंश्योरेंस करना, उसको कहते हैं कार्गो इंश्योरेंस। अब मैं शिप के द्वारा सामान पहुंच रही हूँ, बट मान के चलो कि अचानक से समुंदर में बाढ़ आ गई, हाई टाइड, तो पूरा पानी भर गया, मेरा सामान खराब हो गया, तो मुझे नुकसान है, तो उससे अच्छा मैं अपने गुड्स का कार्गो इंश्योरेंस कराऊं। मान के चलो मेरे गुड्स चोरी हो गए, ठीक है, फिर क्या, तो उसका मैं कार्गो इंश्योरेंस यहाँ पे करवा सकती हूँ। इसमें शिप को अगर कुछ हुआ, उसके फर्नीचर को, तो भरपाई नहीं मिलेगी, शिप में जाने वाले गुड्स को अगर कुछ हुआ तो भरपाई मिलेगी, ठीक है। थर्ड होता है यहाँ पे फ्रेट इंश्योरेंस। ए फ्रेट मतलब न वे शिपिंग चार्जेस। अब मैं शिप में गुड्स भेज रही हूँ एक जगह से दूसरी जगह, मैंने शिपिंग कंपनी को बोला देख तू मेरे गुड्स को पहले सेफली पहुंचा, पहुंचाने के बाद मैं तुझे शिपिंग का पैसा देगा। लेकिन अगर बीच में शिप को कुछ हो गया, कोई भी कारण से गुड्स को आप सेफली नहीं पहुंचा सके, तो आपके पैसे गए। ऐसे थोड़ी होता है। सो इस केस में आपको यहाँ पे मिलता है फ्रेट इंश्योरेंस। ये शिपिंग कंपनी को जो लॉस ऑफ फ्रेट चार्जेस होते हैं कि अगर गुड्स सेफली नहीं पहुंचे तो मेरा तो फ्रेट चार्जेस गया ना, मुझे तो शिपिंग चार्जेस पे सामने वाला नहीं देगा, इसीलिए मैं यहाँ पे फ्रेट इंश्योरेंस करवाती हूँ, ठीक है। अब एक बहुत ही सिंपल सा सवाल मैं यहाँ आपको पूछना चाहूंगी कि मान के चलिए, ठीक है, मान के चलिए, चलिए एक काम करते हैं, सवाल यहाँ पे आपके लिए लिख लेते हैं, ठीक है, चलिए यहाँ पे लिख देती हूँ। मान के चलिए कि एक एक्सपोर्टर है और वो एक्सपोर्टर एक शिप पे अपने गुड्स को भेज रहा है दूसरे कंट्री में, तो वो कौन सा इंश्योरेंस करवाएगा? क्या वो हल इंश्योरेंस कराएगा, कार्गो इंश्योरेंस कराएगा या फिर फ्रेट इंश्योरेंस कराएगा? आंसर कहाँ दोगे? तो नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर बताना है, बहुत ही सिंपल है, बिल्कुल यहाँ पे बताना, ठीक है। मैंने यहाँ पे आपको 3 डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंश्योरेंसेस पढ़ाए, लाइफ, फायर एंड मराइन। अब उनके बारे में और समझेंगे वाया डिस्टिंग्विश कि भाई ये तीनों इंश्योरेंस में डिफरेंस क्या है। ठीक है, सबसे पहले लाइफ इंश्योरेंस की बात करूं तो ये एक इंसान अपनी लाइफ के लिए लेता है, either death due to early age, पीछे फैमिली का क्या होगा, या तो वेरी लेट डेथ, तो भाई रिटायरमेंट के बाद मेरा खर्चा कैसे चलेगा।
फायर इंश्योरेंस जनरली प्रॉपर्टी या एसेट्स का लिया जाता है कि भाई मेरी प्रॉपर्टी है, आग लग गया तो प्रॉपर्टी को नुकसान होगा। मराइन इंश्योरेंस यहाँ पे या तो शिप या तो गुड्स या तो शिपिंग चार्जेस के लिए होता है, जो अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस दो कारण से लिए जाते हैं। एक प्रोटेक्शन कि भाई मेरे पीछे मेरे परिवार को दिक्कत ना आए, दूसरा इन्वेस्टमेंट कि मैं रिटायर हो गया तो ये पैसे का मुझे ब्याज के तौर पे पेंशन आते रहेगा, तो इन्वेस्टमेंट है भाई मैंने इतने सालों तक मान के चलो 6 लाख प्रीमियम दिया तो सालों बाद 6 लाख प्लस ब्याज मुझे रिटर्न मिलेगा, तो in a way return on investment मिलेगा, ठीक है। फायर इंश्योरेंस की बात करूं तो फायर और मराइन इंश्योरेंस दोनों का काम प्रोटेक्शन होता है। इसमें प्रीमियम वापस मिलना, पेंशन मिलना कुछ नहीं है, सिर्फ प्रोटेक्शन मिलता है यहाँ पे फायर से, यहाँ पे मराइन इंश्योरेंस में सी पेरिल से, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज इंश्योरेबल इंटरेस्ट। भाई यहाँ पे insurable interest during the time of taking the policy होना चाहिए, उसके बाद हो या ना हो फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे प्रॉपर इंश्योरेंस लेते वक्त एंड लॉस के वक्त दोनों वक्त होना चाहिए। देखिए एक एग्जांपल देती हूँ आपको दोनों केसेस में, ठीक है। पहली चीज मान के चलो मेरा एक प्रॉपर्टी है, मैंने उसका फायर इंश्योरेंस कराया एक साल के लिए, 6 महीने बाद प्रॉपर्टी बेच दी, प्रॉपर्टी में आग लग गई, मैंने बोला भाई फायर इंश्योरेंस का पैसा दो, क्या आपका नुकसान हुआ? क्या वो आपकी प्रॉपर्टी थी? नहीं। तो क्या आप क्लेम मांग सकते हो? नहीं। तो यहाँ पे आपका इंटरेस्ट जब पॉलिसी ली तभी था, बट लॉस हुआ तभी इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं था, आपका नुकसान ही नहीं हुआ तो आपको क्लेम नहीं मिलेगा मेरे दोस्त। In case of marine insurance loss के टाइम इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना जरूरी है, तभी जरूरी है, ठीक है। मेरे गुड्स इस शिप से जाएंगे तो मैंने मेरे गुड्स का इंश्योरेंस करवाया, अब तक गुड्स बने ही नहीं है फिर भी इंश्योरेंस करवा सकते हो, यस। लेकिन जब शिप में पानी भरा, डैमेज हुआ, तभी वो गुड्स मेरे थे वहां पे, ये जरूरी है, वरना मेरे गुड्स थे ही नहीं तो अगेन मेरा लॉस नहीं हुआ ना, सिंपल सी बात, ठीक है। आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, ड्यूरेशन। अब ये 5 to 30 years या लाइफ टाइम हो सकता है, ठीक है, टिल डेथ हो सकता है। फायर इंश्योरेंस हमेशा ईयरली होता है, मराइन इंश्योरेंस या तो ईयरली हो सकता है या तो जर्नी का हो सकता है कि भाई मेरे गुड्स का इंश्योरेंस मुझे एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट का कराना है जब तक मेरे गुड्स सेफली नहीं पहुंच जाते, तो 30 डेज में पहुंचे, 40 डेज में पहुंचे या 6 महीने में पहुंचे, तब तक मेरा इंश्योरेंस पॉलिसी रहेगा। इसको कहते हैं वोएज पीरियड, जब ये गुड्स को एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफर किया जाता है।
ठीक है, उसके बाद आता है आपका यहाँ पे इंडेमनिटी। ऑब्वियसली लाइफ इंश्योरेंस में प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी एप्लीकेबल नहीं है, बता चुकी हूँ। बाकी दोनों केसेस में यहाँ पे इंश्योर्ड को ओरिजिनल पोजीशन पे डालना ये इंश्योरेंस कंपनी का नियम होता है, उससे ज़्यादा लाना। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे क्या है, लॉस मेजरमेंट। तो यहाँ पे लॉस आप मेजर नहीं कर सकते बेटा। आप किसी इंसान की मॉनेटरी कीमत लगा सकते हो क्या? नहीं, बट येस यहाँ पे आप मॉनेटरी लॉस मेजर कर सकते हो, 2 लाख का नुकसान हुआ, 5 लाख का नुकसान हुआ एंड सो ऑन। ठीक है, उसके बाद आता है surrender value. Yes, life insurance की सरेंडर वैल्यू होती है। अब मान के चलो मैंने 30 साल का लाइफ इंश्योरेंस कराया, 10 साल तक प्रीमियम भरा, 11वें साल से मैं प्रीमियम नहीं भर पा रही हूँ। मैं इंश्योरेंस कंपनी के पास गई, मैंने बोला मेरे को पॉलिसी सरेंडर करनी है, अब मैं इसका प्रीमियम नहीं पे कर पा रही। तो 10 साल तक जो भी प्रीमियम दिया उसका एक सर्टेन अमाउंट वो मुझे वापस देंगे। तो पॉलिसी रिटर्न की तो कुछ अमाउंट वापस मिलता है, जो कि आपको फायर और मराइन इंश्योरेंस में नहीं मिलता। साल भर का इंश्योरेंस करवाया, 8 महीने में बोलोगे अभी पॉलिसी नहीं चाहिए, पैसा वापस दो, तो नहीं मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, पॉलिसी अमाउंट। यहाँ पे कोई भी अमाउंट हो सकता है, 10 लाख से 10 करोड़ से 10 अरब करोड़, कितना भी अमाउंट हो सकता है, प्रीमियम उस हिसाब से होगा। यहाँ पे कोई भी पॉलिसी सब्जेक्ट मैटर की वैल्यू से ज़्यादा नहीं हो सकती। मेरी प्रॉपर्टी की आज अगर मार्केट में कीमत 10 लाख रुपए है तो मैं 50 लाख का इंश्योरेंस उसका फायर का नहीं करा सकती, क्योंकि उतनी तो प्रॉपर्टी की कीमत ही नहीं है। ठीक है, मराइन इंश्योरेंस में यहाँ पे मार्केट वैल्यू ऑफ कार्गो और शिप इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो कार्गो का अगर मान के चलो मेरा गुड्स की मार्केट वैल्यू है 3 लाख रुपए, 3 लाख में मैं उसको बेचूंगी तो 3 लाख का इंश्योरेंस करा सकती हूँ। शिप का हल इंश्योरेंस करा रही हूँ तो शिप की जो मार्केट वैल्यू है उस हिसाब से उसका इंश्योरेंस का अमाउंट डिसाइड होगा, उससे ज़्यादा का नहीं करा सकते। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे रिस्क। देखो यहाँ पे आपको कंपनसेशन मिलेगा, ये कंटिंजेंट है, डेथ या तो रिटायरमेंट होना ही है, इसकी भरपाई आपको मिलनी है। But in case of fire and in case of marine insurance risk होता है, बट आग लगेगी, गुड्स डैमेज होंगे, क्या ये ज़रूरी है, क्या इसकी गारंटी है? नो। तो यहाँ पे जो रिस्क है उसका हो सकता है कि आपने प्रीमियम भरा बट ऐसा कुछ इवेंट हुआ ही नहीं तो आपको क्लेम करने की नौबत ही ना आए। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं अभी नेक्स्ट पे, जो कि है आपका लास्ट पार्ट, कम्युनिकेशन सर्विसेज। अब देखिए कम्युनिकेशन सर्विसेज की बेटा बात करूँ तो कम्युनिकेशन सर्विसेज सबसे पहले इंपॉर्टेंट होती है कि बाहर की जो भी दुनिया है, चाहे वो हमारे कस्टमर्स हो, चाहे वो हमारे सप्लायर्स हो, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो गवर्नमेंट हो, etcetera. So outside the business जो भी ऐसी पार्टीज होती है, अगर मुझे उनके साथ यहाँ पे कम्युनिकेट करना है, ठीक है, तो उसके लिए डिफरेंट मोड्स होते हैं। आपके सिलेबस पे मेनली आपको पोस्टल एंड टेली कम्युनिकेशन यहाँ पे पढ़ना है। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे पोस्टल सर्विसेज की बात करूँ बेटा, तो देखिए इंडियन पोस्ट ऑफिस आपने पढ़ा होगा, ठीक है, वो था ना डाकिया डाक लाया डाकिया। तो ये जो इंडियन पोस्टल सर्विसेज है ना, पहली चीज इनके 22 पोस्टल सर्कल्स है, 1000 ब्रांचेस है जो अक्रॉस इंडिया छोटे से छोटे रूरल एरिया में यहाँ पे स्प्रेड है। तो पोस्टल सर्विस का एक तो काम होता है कि पोस्ट जो है उसको एक जगह से दूसरे जगह पे पहुंचाना, बट क्या एक ही सर्विस होता है? नहीं। Indian post offices multiple financial services तक देती है। पोस्ट ऑफिसेज में भी fixed deposit account, saving deposit account, recurring deposit account, PPF facilities, बहुत सारी ऐसी इन्वेस्टमेंट स्कीम्स होती है जिसमें आप पैसा इन्वेस्ट करके उसके ऊपर अच्छा खासा इंटरेस्ट आपको मिल सकता है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये पोस्ट ऑफिसेस आपको देती है मेलिंग फैसिलिटी, जहां पे आपका कोई भी अगर पार्सल है, ठीक है, बुक्स है, क्लोथ्स है, गुड्स है, खाना पीना है, तो कोई भी आपका पार्सल है वो यहाँ पे एक जगह से दूसरे जगह पे पहुंचाना। तो काफी बार जैसे रक्षाबंधन है तो राखी हम पोस्ट करते हैं, एक जगह पोस्ट ऑफिस में जाते हैं, एड्रेस देते हैं, पैसा भरते हैं, वो मेंशन एड्रेस पे पहुंच जाती है, तो इसको कहते हैं मेल फैसिलिटीज, ठीक है। उसके अलावा अगर हम टेलीकॉम सर्विसेज की बात करें, एक तो पोस्टल सर्विसेज है, दूसरा कौन सा है, टेलीकॉम सर्विसेज है। टेलीकॉम सर्विसेज की बात करें तो उसमें सबसे पहले आता है आपका सेल्यूलर मोबाइल सर्विसेज, ठीक है, ये आपको पता है already, cellular mobile services. Mobile मतलब उसको जहां पे भी जाओगे आप उसको कैरी कर सकते हो। तो इसमें डेटा सर्विसेज होता है बेसिकली इंटरनेट, जिसके द्वारा आप मैसेजेस, टेक्स्ट मैसेजेस ये सब भेज सकते हो। उसके अलावा voice and non voice message service भी यहाँ पे आपको मिलता है। जैसे टेक्स्ट सर्विस नॉन वॉइस है, कॉल करना वॉइस सर्विसेज है। तो बेसिकली एक मोबाइल टावर होता है, ये टावर से नेटवर्क डेवलप होता है जहां से ये सेल्यूलर मोबाइल सर्विस आप डिफरेंट लोकेशन से भी ऑपरेट ये सर्विस को कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सर्विस क्या है, तो इसको कहते हैं फिक्स लाइन सर्विस। जैसे पहले लैंडलाइन था ना, तो एक फिक्स जगह से ही वो सर्विस मिलेगा। अभी लैंडलाइन को उठा के कहीं पे भी लेके जा सकते हो क्या मोबाइल का जैसा? नहीं। देखिए फिक्स लाइन और लैंडलाइन में वही सॉरी फिक्स लाइन और मोबाइल में यही होता है। मोबाइल सर्विस आप चाहो जहाँ पे अपने साथ ले जा सकते हो, फिक्स लाइन सर्विस में वैसा नहीं है। इसमें भी आपको voice and non voice service दोनों मिलती है। जैसे अगर हम इंटरनेट भी, वो जो लैंडलाइन का वायर है उससे इंटरनेट सर्विस भी मिलती थी, बट जहाँ पे वायर है वहीं पे पीसी और लैपटॉप कनेक्ट करके आपको यूज़ करना है। जहाँ जाओ वहाँ पे कैरी कर सकते हो क्या मोबाइल डेटा के जैसा? नहीं। तो फिक्स्ड लाइन जगह है, फिक्स्ड लाइन सर्विस पे ही आपको ये मिलता है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका केबल सर्विस। एक केबल ऑपरेटर्स है जो आपको वेरियस एंटरटेनमेंट की चीज़ें घर पे देता है। तो अगेन एक केबल होता है, केबल को वो कनेक्ट करते हैं, उसको आपके टीवी में वगैरह कनेक्ट करते हैं। ये केबल के द्वारा आपको यहाँ पे डिफरेंट एंटरटेनमेंट रिलेटेड सर्विसेज मिलती है। याद रखना, केबल ऑपरेटर्स को भी केबल सर्विस देने के लिए एक्चुअल में यहाँ पे लाइसेंस लगता है डिफरेंट केबल चैनल्स को आप तक पहुँचाने के लिए, ठीक है। बट अगेन ये तार के द्वारा आपके यहाँ पे कनेक्ट होता है, आपके टीवी में कनेक्ट होता है, राइट। उसका नेक्स्ट वर्जन यहाँ पे है VSAT। VSAT का फुल फॉर्म बेटा याद रखना, एग्जाम में आ सकता है। VSAT का फुल फॉर्म है वेरी स्मॉल एपर्चर टर्मिनल। ये एक सैटेलाइट बेस है। आपने ऐसे देखा ना, एक छतरी के माफिक और ऐसा उसमें कनेक्शन होता है जिससे नेटवर्क पास होता है। तो ये एक सैटेलाइट सर्विस है जहां पे इसका मेन काम क्या है, तो रूरल एरियाज, छोटे से छोटे गांव तक कम्युनिकेशन सर्विसेज को पहुंचाना। तो बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस एंड गवर्नमेंट एजेंसीज है, उनके लिए ये बेस्ट सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन है, क्योंकि इससे आप दूर से दूर छोटे से छोटे गांव में भी कम्युनिकेशन सर्विसेज को पहुंचा सकते हो, ठीक है। Last but not the least is DTH, जिसको कहते हैं डायरेक्ट टू होम। जो ये आपका DTH लगता है ना, टाटा स्काई, एयरटेल DTH, ये सब DTH में आता है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, तो एक सैटेलाइट होता है, प्लस आपके यहाँ पे घर के ऊपर एक डिश लगाया जाता है, वो डिश ये सैटेलाइट से कनेक्ट करके ये सर्विसेज आपके टेलीविजन में सेटअप बॉक्स के द्वारा ये सर्विसेज आपको यहाँ पे मिलती है। तो डायरेक्ट टू होम, तो ये सर्विस डायरेक्ट आपके घर पे आपको आपके टीवी में चैनल्स दिखाती है। केबल वायर होता है, इसमें सेटअप बॉक्स, एक डिश होती है जिसके द्वारा कनेक्शन लेकर वो जो सैटेलाइट के द्वारा कनेक्शन पकड़ता है और डायरेक्टली आपके टीवी में different types of entertainment channel यहाँ पे आपको दिखाता है, राइट। तो इसी के साथ ये जो चैप्टर है इसको हम फिनिश करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। जनरली जो क्वेश्चंस आते हैं बैंकिंग और इंश्योरेंस पे आते हैं। पोस्टल सर्विसेज की बात करें तो इस पे छोटे 2 मार्क क्वेश्चंस, VSAT का फुल फॉर्म क्या है, DTH का फुल फॉर्म क्या है, ऐसे छोटे मोटे क्वेश्चंस आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो यही पे इस चैप्टर को हम खत्म करेंगे, बट दोबारा ज़रूर मिलेंगे और ऐसे चैप्टर्स के साथ, और तब तक के लिए bye bye and have a nice day.